Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Intelligence Bureau का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। ये पेपर 15 अक्टूबर 2017 को ACIO 2 पोस्ट के लिए ऑफलाइन कंडक्ट करवाया गया था। इसमें टोटल 100 क्वेश्चंस पूछे गए थे। इन 100 क्वेश्चंस में जो पहला सेक्शन था उसमें 25 क्वेश्चंस मैथमेटिक्स के पूछे गए थे। उसके बाद जो अगला सेक्शन था वो था 25 क्वेश्चंस जीके के पूछे गए थे। उसके बाद थर्ड सेक्शन जो पूछा गया था वो पूछा गया था 25 क्वेश्चंस Reasonin के। उसके बाद जो लास्ट सेक्शन था वो था 25 क्वेश्चंस इंग्लिश लैंग्वेज के। ये थे टोटल 100 क्वेश्चंस। 100 के 100 क्वेश्चंस हम इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में कवर करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं 2020 में इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुका है। इसलिए काफ़ी स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि सर इसका जो प्रीवियस पेपर है उसका पूरा का पूरा सोल्यूशन आप अपने चैनल पर प्रोवाइड कीजिए। इसलिए आपकी डिमांड पर यह वीडियो मैं आप तक लेके आ रहा हूं। मेरा नाम है मोहित गर्ग। सो अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं जो मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चन पूछे गए थे उनको। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था जो एवरेज प्राइस है 80 मोबाइल फ़ोन्स का वो है तीस हज़ार रुपये। उसके बाद हाईएस्ट और लोएस्ट जो मोबाइल फ़ोन्स का प्राइस है उनको अगर हम उसमें से बाहर कर दें तो 78 मोबाइल फ़ोन्स का जो एवरेज है वो दिया गया है उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। उसके बाद हाईएस्ट की जो वैल्यू है वो हमें दी गई है। हमसे पूछा गया है जो लोएस्ट प्राइस जो है मोबाइल फ़ोन का उसका बेसिकली हमसे प्राइस पूछा गया है। इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको किस प्रकार करना है, इस तरह के क्वेश्चन को आपको सबसे पहले लिखना है सम। सबसे पहले सम लिख के आपको 80 मोबाइल फ़ोन्स का सम निकालना है। जब आप 80 फ़ोन का मोबाइल फ़ोन्स का निकालोगे सम तो आपको पता है तीस हज़ार रुपये का एक फ़ोन है, ठीक है, और टोटल फ़ोन है हमारे पास 80 और इनकी जो वैल्यू है हमारे पास तीन आठ चौबीस यानी चौबीस लाख रुपये। चौबीस लाख रुपये हमारे पास इसकी वैल्यू आ चुकी है जो इन मोबाइल फ़ोन्स की जो एवरेज हमें दी गई थी। उसके बाद 78 मोबाइल फ़ोन रह चुके हैं क्योंकि एक जो हाईएस्ट जो प्राइस वाला मोबाइल फ़ोन है उसको इंक्लूड नहीं किया जाता और एक लोएस्ट प्राइस वाला जो मोबाइल फ़ोन है इसको आउट कर दिया जाता है। इन 78 की जो एवरेज दी गई है वो दी गई है उनतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। उनतीस हज़ार पाँच सौ इंटू सेवेंटी एट, इसको आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी तेईस लाख एक हज़ार रुपये। तेईस लाख एक हज़ार रुपये यानी हमारे पास जो हाईएस्ट और लोएस्ट की जो वैल्यू आ चुकी है वो आ चुकी है ninety nine thousand. Ninety nine thousand यानी एक लाख लाख से एक हज़ार रुपये कम। उसके बाद हमें पता है कि हाईएस्ट जो मोबाइल फ़ोन का प्राइस है वो है अस्सी हज़ार रुपये, यानी हमें निकालना है लोएस्ट का। लोएस्ट का प्राइस कैसे निकलेगा, हमारे पास 99,000 इन दोनों का सम है तो हमने इसमें से माइनस कर देना है अस्सी हज़ार रुपये, जो कि हाईएस्ट का मोबाइल फ़ोन का प्राइस है। इसको माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा उन्नीस हज़ार रुपये। ये जो वैल्यू है वो है हमारे पास सी ऑप्शन में। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन। सी ऑप्शन उन्नीस हज़ार जो है ये है कीमत उस जो सबसे कम वाला मोबाइल फ़ोन है उसका सही प्राइस। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन उन्नीस हज़ार रुपये। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, second number question. In a company the average income of all the employees is rupees twenty thousand per month. Recently the company announced increment of rupees two thousand per month for all the employees. The average new average income of all the employees is, यानी एक कंपनी है जिसमें जो एम्प्लॉय हैं वो हमें नहीं बताया गया कितने हैं, इनकी जो एवरेज जो इनकम है वो दी गई है हमें, वो दी गई है बीस हज़ार रुपये प्रति महीना, और उसके बाद इनके द्वारा इंक्रीमेंट सभी में ऐड किया जाता है दो हज़ार रुपये प्रति महीना। उसके बाद हमसे न्यू एवरेज बेसिकली यहाँ पे पूछी गई है। इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे करना है, पहले जो एवरेज है प्रीवियस एवरेज, प्रीवियस एवरेज जो है वो हमें दी गई है बीस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये जो है वो हमें प्रीवियस जो एवरेज है वो दी गई है। उसके बाद इंक्रीमेंट ऐड कर देना है इसमें, यानी इंक्रीमेंट कितना हुआ दो हज़ार रुपये, यानी टोटल जो न्यू एवरेज होगी वो आएगी बीस हज़ार रुपये, क्योंकि जो एवरेज होगी उसमें जब हम हर एक इंडिविजुअल में दो दो हज़ार रुपये ऐड करेंगे तो हमारे पास जो एवरेज होगी उसमें भी दो हज़ार सभी का जो ऐड है वो हो जाएगा। इसका सही उत्तर है ए ऑप्शन में, यानी यहाँ पे इनके द्वारा ये क्वेश्चन जो था वो कैंसिल कर दिया गया था जब 2017 में पेपर हुआ था, बट इसका जो राइट आंसर है वो है ए ऑप्शन। यहाँ पे वन इनके द्वारा मिस्टेकली लिखा गया था, इसका सही उत्तर है ए ऑप्शन बाईस हज़ार रुपये। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, third number question. Pranav went to the bank at the speed of 60 kilometre per hour. While returning for his home he covered the half of the distance at the speed of 10 kilometre per hour, but suddenly he realized that he was getting late, so he increased the speed of and reached the home by covering rest half of the distance at the speed of 30 kilometer per hour. हमसे पूछा गया एवरेज। सबसे पहले तो आप ये समझिए जो प्रणव है जिसके द्वारा बैंक में जाया जाता है, इसकी जो स्पीड दी गई है वो दी गई है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद इसके द्वारा वापस आने के समय उसमें जो हाफ डिस्टेंस था उसको 10 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से तय किया जाता है। इसे लगता है कि ये लेट होगा, इसलिए इसके द्वारा अपनी स्पीड जो है वो इंक्रीज की जाती है। इसके द्वारा अपनी न्यू स्पीड की जाती है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। और हमसे पूछा गया है होल जर्नी जो है इसकी जो हमें डिस्टेंस है वो बेसिकली लेंथ हमसे पूछा गया है। सबसे पहले तो आप डिस्टेंस मान लीजिए, लेट डिस्टेंस जो है वो हमने कितना मान लेना है, लेट डिस्टेंस जो है बैंक और होम में, यानी ये मान लो ये हमारा घर है, यहाँ से यहाँ पे इसका बैंक है, इनमें जो डिस्टेंस है वो है एक्स का, और एक्स का ही इनके वापस आने में भी होगा, यानी एक्स जाएगा और एक्स आएगा, यानी let distance x, total distance कितना होएगा, क्योंकि हमने निकालना है एवरेज, इसलिए टोटल डिस्टेंस होगा टू एक्स, क्योंकि एक्स जाएगा एक्स आएगा, इसलिए टोटल डिस्टेंस होगा हमारे पास दो एक्स टू एक्स। उसके बाद हमें पता है speed is equal to distance over time, ठीक है, time is equal to distance over speed, इसी फॉर्मूले को आपको अप्लाई करना है। टाइम जो है वो हमने यहाँ से फाइंड कर लेना है, टाइम उसके बाद हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो हमारी जो वैल्यू है वो आ जाएगी। यहाँ पे हमें पता है कि जाने वक्त उसके पास डिस्टेंस होगा एक्स किलोमीटर, उसके बाद उसकी जो स्पीड है वो है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद उसके बाद इसके द्वारा हाफ डिस्टेंस जो है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से तय किया जाता है, यानी 0.5 एक्स जो है वो इसके द्वारा 10 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से, उसके बाद 0.5 एक्स जो है वो इसके द्वारा 30 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से तय किया जाता है। उसके बाद इन, इन सभी का एलसीएम ले लेना है, साठ, साठ एलसीएम आएगा, एक्स आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे, अ, एक्स के बाद थ्री एक्स, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास अगेन एक्स, इन सभी का five x, five x over यानी फाइव एक्स ओवर सिक्सटी, इसको आप कैंसिल कर देना, आपके पास जो वैल्यू आई वो आई एक्स बटे बारह। ये हमारे पास वैल्यू किसकी आई, टी की वैल्यू आई, टी की वैल्यू कितनी आई हमारे पास एक्स बटे बारह। इसको आपको यहाँ पे पुट कर देना है। टोटल डिस्टेंस कितना है हमारे पास, मैंने आपको बताया कितना है total distance, two x, two x over x बटे बारह, एक्स इंटू बारह जो है ऊपर जाके मल्टीप्लाई का हो जाएगा, एक्स के साथ एक्स कैंसिल, हमारे पास जो वैल्यू आ चुकी है वो आ चुकी है 24 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका सही उत्तर था ए ऑप्शन, 24 किलोमीटर प्रति घंटा, इसका बिल्कुल सही उत्तर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, fourth number question, average expenditure जो है मिस्टर शर्मा का जनवरी से लेकर जून तक का वो बयालीस सौ रुपये हमें दिया गया है। उसके बाद इसके द्वारा बारह सौ रुपये जनवरी में स्पेंड किया जाता है और जुलाई में पंद्रह सौ रुपये स्पेंड किया जाता है। हमसे पूछा गया है इसका जो एवरेज दिया गया है यानी फरवरी से लेकर जुलाई तक का इसका जो एवरेज होगा वो बेसिकली हमसे पूछा गया है। सबसे पहले मैंने आपको बताया सम निकालना है, टोटल जो सम होगा एक्सपेंडिचर का उसको आपको निकालना है। हमें पता है बयालीस सौ रुपये कितने महीने का है, जनवरी से लेकर जून तक का, जनवरी टू जून, इसको यहाँ पे आप सिक्स महीने भी लिख सकते हो, ठीक है, बयालीस सौ इंटू सिक्स, क्योंकि छः महीने हैं जनवरी से लेकर जून तक का, तो आपको इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो आएगी पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये। उसके बाद नेक्स्ट जो सम निकालना है वो निकालना है फरवरी से लेकर जून तक का। फरवरी से जून तक कैसे निकलेगा, फरवरी से लेकर जून तक का हमें पता है जनवरी निकालना पड़ेगा हमें, पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये हमारे पास जो वैल्यू है वो है टोटल जनवरी से लेकर जून तक का। इसके, अ, इसमें से अगर हम जो बारह सौ रुपये जनवरी में स्पेंड किया जाता है उसको हम माइनस कर देते तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी फरवरी से लेकर जून तक का। बारह सौ माइनस करने के बाद वो हमारे पास जो वैल्यू आई वो आई चौबीस हज़ार रुपये। उसके बाद हमें पूछा गया है फरवरी टू जुलाई, यानी जुलाई का ऐड करना पड़ेगा, सम निकलेगा जो हमारे पास फरवरी से लेकर जुलाई तक का।
वो कितना निकलेगा, चौबीस हज़ार रुपये प्लस पंद्रह सौ रुपये। इसमें जुलाई का भी इंक्लूड कर दिया गया है। इसमें टोटल जो आया हमारे पास वो आया पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये। ये हमारे पास सम आ चुके हैं। हमने निकालना है एवरेज। एवरेज कैसे निकलेगा, सम कितना पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये और टोटल जो महीने हुए फरवरी से लेकर जुलाई तक वो हो गए छः महीने। इसको इसके साथ कैंसिल कर देना है। कैंसिल आउट करने के बाद आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी बयालीस सौ पचास रुपये, यानी इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन बयालीस सौ पचास रुपये। इसका बिल्कुल सही उत्तर दिया गया है सी ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, पांच नंबर क्वेश्चन। इसमें एक बिजनेस, बिजनेस कॉन्फ्रेंस जो है वो करवाई जाती है जिसमें दस लोग पहुंचते हैं और इनके द्वारा एक दूसरे के साथ हैंडशेक किया जाता है, यानी हाथ मिलाया जाता है। हमसे पूछा गया है टोटल हैंडशेक्स कितने होंगे। यहाँ पे टेन पीपल्स को आपको ध्यान रखना है। इसका जो फॉर्मूला होता है बेसिकली वो आप याद रखिए, N N minus one over two, N N minus one over two. यहाँ पे पता है टोटल कितने हुए हैं, दस, दस इंटू नौ ओवर दो, दो पाँच दस, नौ पाँच पैंतालीस, यानी टोटल जो हैंडशेक होंगे वो होंगे पैंतालीस। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन पैंतालीस। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, six number question, the average presence of students of a class in a college on Monday, Tuesday and Wednesday is thirty two, यानी एवरेज प्रेजेंस जो है स्टूडेंट्स का वो मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे का है थर्टी टू और वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे को है thirty. If the average number of students on all the six days is twenty six, then the number of students who attended the class on Wednesday, यानी वेडनेसडे के दिन, बुधवार वाले दिन जो अटेंड की गई है स्टूडेंट्स के द्वारा वो कितने स्टूडेंट्स है, वो यहाँ से बेसिकली हमसे पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए यहाँ पे हमसे पूछा गया है एवरेज दी गई है। सबसे पहले सम, सम में क्या लिखेंगे हम, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। यहाँ पे तीन दिन दिए गए हैं, इनका जो एवरेज है वो है बत्तीस, बत्तीस इंटू तीन, बत्तीस इंटू तीन नाइन्टी सिक्स। ये हमारे पास मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे का आ चुका है एवरेज का सम। उसके बाद नेक्स्ट सम हमारे पास दिया गया है वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, यानी वेडनेसडे, यहाँ पे थर्सडे, उसके बाद फ्राइडे, नेक्स्ट है सैटरडे। इन सभी का एवरेज दिया गया है तीस, तीस इंटू चार एक सौ बीस। नेक्स्ट हमें दिया गया है जो छः दिन है हफ्ते के एक्सेप्ट संडे, वो दिया गया है सिक्स का, वो कितना दिया गया है छब्बीस। छब्बीस को आपको मल्टीप्लाई कर देना है किसके साथ, छः के साथ। छः एकम छः, छः एकम छः की छत्तीस, छः, थ्री रिमाइंडर, छः दूना बारह, तीन पंद्रह, यानी एक सौ छप्पन। एक सौ छप्पन हमारे पास इसकी जो वैल्यू है वो आ चुकी है। उसके बाद हमें पता है इन दोनों में जो कॉमन है वो कौन सा डे है, वो है वेडनेसडे। इसको ही हम हमसे पूछा गया है। इन दोनों का अगर हम सम करें एक सौ बीस प्लस नाइन्टी सिक्स, इनको ऐड करने के बाद आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी दो सौ सोलह। दो सौ सोलह में से आप अगर इसको माइनस करोगे तो आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी सिक्सटी। सिक्सटी जो है इसका बिल्कुल सही उत्तर है।
यानी इसका जो सही उत्तर दिया गया है वो दिया गया है सी ऑप्शन में, right answer C option. Next question देखिए seventh number question, Suresh started his journey from P to Q, यानी सुरेश है एक पर्सन जिसके द्वारा अपनी journey P to Q start की जाती है बाय his bike, अपनी बाइक पे at the speed of 40 kilometre per hour and then the same distance he travelled on the on his foot at the distance at the speed of 10 kilometre प्रति घंटा from Q to R, then he returned from R to P via Q at the speed of 20 kilometre, 24 kilometre per hour. Average speed जो है वो हमसे पूरे ट्रिप की पूछी गई है। सबसे पहले तो देखिए आप P से लेकर Q तक, P से लेकर जाता है Q तक, उसके बाद Q से लेकर R तक, उसके बाद इसको ही रिटर्न किया जाता है, यानी इसके बाद इसी माध्यम से इसके द्वारा वापस आया जाता है। अगर हम इसको x मान लें, इसको भी x मान लें, ये हो गया टू एक्स, यानी टू एक्स इसको जाने समय और टू एक्स ही इसको आते समय, यानी हम ये कह सकते हैं कि उसके द्वारा जो टोटल डिस्टेंस कवर किया गया है वो किया गया है, उसको मान लेना है आपको फोर एक्स, जिसमें इसके द्वारा पहले बाइक पे, उसके बाद इसके द्वारा अपने पैरों पे यानी पैदल, उसके बाद उसके उसी डिस्टेंस को कवर किया जाता है वापस आते समय, यानी टोटल मान लेते हैं हम फोर एक्स इसके द्वारा डिस्टेंस कवर किया जाता है दोनों केस में। उसके बाद इसके द्वारा बोला गया है जो पी टू क्यू स्पीड है वो है 40 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी जो पहली वाली स्पीड दी गई है वो दी गई है एक्स, अ, जो डिस्टेंस है उसको कवर करने के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद आपको मैंने बताया speed is equal to distance over time, वही फार्मूला यहाँ पे लगाया गया है। उसके बाद नेक्स्ट एक्स जो किलोमीटर, अ, डिस्टेंस कवर किया जाता है वो किया जाता है 10 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से। और उसके बाद नेक्स्ट जो किया जाता है आते समय पी टू क्यू जाने के लिए, यानी वापस आते समय इनके इसके द्वारा जो स्पीड है वो है 24 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी दो एक्स बटे कितना लिख लेना है आपको 24, यहाँ पे 2 के साथ कैंसिल हो जाएगा 12, यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं एक्स बटे चालीस प्लस एक्स बटे दस, यानी उसके बाद एक्स बटे बारह। इन सभी का एलसीएम आपके पास क्या निकलेगा एक सौ बीस, एक सौ बीस एलसीएम, ठीक है। और यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन एक्स बारह, बारह एक्स प्लस दस एक्स, बारह प्लस तीन पंद्रह, पंद्रह पच्चीस एक्स, पच्चीस एक्स ओवर एक सौ बीस, पच्चीस एक्स ओवर एक सौ बीस यानी पाँच बटे चौबीस, यानी फाइव एक्स ओवर चौबीस जो वैल्यू है हमारे पास वो आ चुकी है। उसके बाद हमने निकालना है एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड हमसे बेसिकली पूछा गया है। टोटल जो डिस्टेंस है वो है फोर एक्स का, जैसे मैंने आपको बताया, और उसके बाद डिवाइड करना है फाइव एक्स के, जो बा-, अ, चौबीस है ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई का हो जाएगा, यहाँ पे इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर देना है। यहाँ पे एक्स के साथ एक्स कैंसिल, यहाँ पे इसको आप काटोगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। और इसके बाद इसको आप सॉल्व करके देख सकते हो, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करने के बाद आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका जो सही उत्तर था वो था डी ऑप्शन में उन्नीस पॉइंट दो किलोमीटर प्रति घंटा इसका जो एवरेज स्पीड है वो हमसे पूछा गया था, वो हमारा ये निकलेगा, यानी इसका जो राइट आंसर है वो है डी ऑप्शन। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, eighth number question. Eighth number question में पूछा गया है average speed again. Ramesh walked six kilometre to reach the station from his house, यानी एक पर्सन है जिसका नाम है रमेश, इसके द्वारा छः किलोमीटर एक स्टेशन पर पहुँचने के लिए अपने घर से तय किया जाता है छः किलोमीटर। उसके बाद then he boarded a train, उसके द्वारा ट्रेन जो है ज्वाइन कर ली जाती है और उसकी जो एवरेज स्पीड दी गई है वो दी गई है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। And thus he reached his destination. In this way he took का टोटल टाइम तीन घंटे, यानी इसके द्वारा टोटल जर्नी में कितना टाइम लिया जाता है तीन घंटे। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है if the average speed of the entire journey, entire journey पे इसकी जो एवरेज है वो है बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। Then the average speed of the walking, यानी जो पैदल यात्रा है उसकी हमें एवरेज स्पीड बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। सबसे पहले तो आप ये यहाँ पे देखिए, इनके द्वारा जो एवरेज है वो दी गई है बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और अगर हम टोटल डिस्टेंस कवर करना चाहें तो हम यहाँ से कर सकते हैं। टोटल डिस्टेंस कितना होगा, अगर हमें पता है speed is equal to distance over time, ठीक है, और हमें डिस्टेंस कवर करना है तो हमें स्पीड इंटू टाइम कर देना है, यानी इसके द्वारा बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से हमें जो एवरेज स्पीड है वो दी गई है और तीन घंटे इसके द्वारा जो टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस है वो कवर किया जाता है। अगर हम बत्तीस को तीन के साथ मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास छियानवे किलोमीटर जो है वो हमारे पास टोटल डिस्टेंस यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद हमें पता है जो हमारे पास जो पैदल वाली यात्रा है, यानी इसके द्वारा जो वॉकिंग यात्रा है वो है छः किलोमीटर की, और बाकी जो यात्रा होगी वो होगी नब्बे किलोमीटर की, जो कि होगी ट्रेन के माध्यम से। यानी हम यहाँ पे लिख सकते हैं वॉक, यहाँ पे लिख सकते हैं ट्रेन नब्बे किलोमीटर। उसके बाद हमसे पूछा क्या गया है, जो वॉकिंग की एवरेज जो स्पीड है वो बेसिकली हमसे यहाँ पे पूछा गया है। उसके बाद जो हमें ट्रेन की जो स्पीड है वो दी गई है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, यानी जो नब्बे किलोमीटर है वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से तय किया जाता है, यानी इसको जो समय लगेगा वो लगेगा डेढ़ घंटा। यानी यहाँ पे हमें जो घंटे हैं, टाइम जो है वो भी यहाँ पे मिल गया है। डेढ़ घंटा इसके द्वारा यहाँ पे ट्रेन के द्वारा लिया गया तो डेढ़ घंटा यहाँ पे लगेगा, ठीक है, डेढ़ घंटा यहाँ पे लगेगा तो इसके द्वारा जो सफ़र है वो छः किलोमीटर तय किया जाता है, यानी एवरेज स्पीड निकालनी है, एवरेज स्पीड निकालनी है, ठीक है। Average speed is equal to total distance कितना है छः किलोमीटर का, टाइम कितना है वन पॉइंट फाइव हर्ट्ज, इनको इसके साथ आपको काट देना है, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी चार किलोमीटर प्रति घंटा, यानी उसके जो पैदल वाली यात्रा है उसकी एवरेज निकलेगी चार किलोमीटर प्रति घंटा, जो कि हमें डी ऑप्शन में दी गई है। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ninth number question. Bala travels first one third of the total distance at the speed of ten kilometre per hour, यानी बाला है एक जिसके द्वारा वन थर्ड टोटल डिस्टेंस का वो दस किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से तय किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट वन थर्ड 20 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से, और लास्ट वाला जो वन थर्ड है इसको तय किया जाता है 60 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से। हमसे जो एवरेज स्पीड है वो बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है, यानी हम यहाँ पे तीन इंटरवल मान सकते हैं। ये हो गया फर्स्ट इंटरवल, ठीक है, उसके बाद सेकंड इंटरवल और थर्ड इंटरवल। ये तीनों का जो डिस्टेंस है वो हम मान सकते हैं कि सेम है, क्योंकि वन थर्ड ईच केस में यूज़ किया गया है। इसमें जो स्पीड है वो है 10 किलोमीटर और इसमें स्पीड है 20 और इसमें है 60। अगर हम इनका जो एलसीएम निकाले तो हमें 60 मिलेगा। अगर हम इन तीनों का जो डिस्टेंस है वो मान लें 60 किलोमीटर का, 60 किलोमीटर का ही इसका डिस्टेंस मान लें, इसका भी डिस्टेंस मान लें 60 किलोमीटर का। एवरेज स्पीड जो है वो हमसे यहाँ पे पूछा गया है। एवरेज स्पीड कितनी का फार्मूला आपको पता होगा, distance over, distance over time, ठीक है। और डिस्टेंस हमारे पास कितना हो चुका है टोटल 180 किलोमीटर का। और अगर बात करें हम पहले केस में, इसमें एक घंटा लगेगा, इसमें कितने लगेंगे 3 घंटे, यहाँ पे कितने लगेंगे 6 घंटे। छः प्लस तीन नौ एक दस, यानी एक सौ अस्सी बट्टे दस, इसको इसके साथ कैंसिल करना है। इसका जो एवरेज स्पीड निकलेगा वो निकलेगा हमारे पास 18 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर होगा, ए ऑप्शन 18 किलोमीटर प्रति घंटा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, tenth number question, the distance of the school and house of Suresh is 80 kilometre. यानी डिस्टेंस जो है स्कूल और हाउस के बीच सुरेश के, एक सुरेश है इसके घर और स्कूल में जो डिस्टेंस है वो है 80 किलोमीटर का। एक दिन वो लेट पहुंचता है एक घंटा than the normal time to leave for the college, so he increased his speed by 4 kilometer per hour and thus he reached to college at the normal time. What is the changed speed of Suresh? यानी एक सुरेश है जिसमें जो स्कूल और घर में जो डिस्टेंस है वो है 80 किलोमीटर का। एक दिन वो लेट पहुंचता है एक घंटा, जो नॉर्मल टाइम था पहले जितना लगता था इसको कॉलेज में पहुंचने के लिए। उसके बाद इसके द्वारा अपनी जो स्पीड है वो 4 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से इंक्रीज़ की गई और इसके द्वारा जो नॉर्मल टाइम था वो ही यूज़ किया गया पहुंचने के लिए उस स्कूल कॉलेज में। उसके बाद हमसे जो चेंज्ड स्पीड है वो बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। जैसा कि आपको पता है speed is equal to distance over time, ठीक है, और टाइम क्या निकलेगा हमारे पास, डिस्टेंस ओवर स्पीड, ये आप सभी को फार्मूला पता होगा। उसके बाद नेक्स्ट दोनों केस में जो डिस्टेंस है वो हमें सेम दिया गया है। डिस्टेंस कितना है 80 किलोमीटर का। पहले केस में मान लो उसकी जो स्पीड थी नॉर्मल स्पीड वो थी एक्स किलोमीटर। उसके बाद नेक्स्ट वाले केस में माइनस कर देना है अस्सी बटे एक्स प्लस चार, चार किलोमीटर उसके द्वारा जो स्पीड है वो बढ़ाई गई है। उसके बाद इसको जो टोटल इसमें जो गैप मिलता है वो मिलता है एक घंटे का। इन दोनों का एलसीएम ले लेना है, इनका एलसीएम क्या निकलेगा एक्स एक्स प्लस फोर, ठीक है, एक्स एक्स प्लस फोर, और यहाँ पे जो वैल्यू आ आ जाएगी हमारे पास इसके साथ ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी यहाँ पे जो वैल्यू आएगी अस्सी एक्स प्लस तीन सौ बीस, इसी तरह इस तरफ माइनस अस्सी एक्स इस तरफ एक ही रहेगा और अस्सी एक्स के साथ अस्सी एक्स कैंसिल और ये जो है इस तरफ चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो वैल्यू है हमारे पास वो कितनी आ जाएगी, x square, x square plus four x minus तीन सौ बीस। इसको सॉल्व करने के बाद इसको आपको फैक्टराइज कर लेना है। आपके दो फैक्टर बनेंगे, एक बनेगा एक्स माइनस सोलह, एक बनेगा एक्स प्लस बीस। आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी एक्स की वैल्यू सोलह। इसको आपको निगलेक्ट कर देना है। एक्स की जो वैल्यू है हमारे पास वो आ चुकी है सोलह। और हमें पता है जो बाद वाली स्पीड है, चेंज स्पीड, वो पूछा गया है। पहली वाली स्पीड है यहाँ पे एक्स की यानी सोलह, बाद में कितनी होगी यानी बाद वाली एस वन पूछा गया है, एक्स प्लस फोर वाली, यहाँ पे सोलह प्लस चार कर देना है। इसमें जो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वो आ जाएगी बीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन बीस किलोमीटर प्रति घंटा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ग्यारह number question, Anita goes to college at twenty kilometre per hour and reaches college four minutes late. यानी एक अनीता है जिसका नाम है अनीता, ठीक है, और इसकी स्पीड है कॉलेज में जाने के लिए बीस किलोमीटर प्रति घंटा और ये चार मिनट लेट पहुंचती है उस कॉलेज में। नेक्स्ट डे इसके द्वारा जो अपनी स्पीड है वो पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा की जाती है और ये दो मिनट पहले पहुंचे पहुंच जाती है जो शेड्यूल्ड टाइम कॉलेज के द्वारा फिक्स किया गया था। हमसे पूछा गया है डिस्टेंस कितना है इस स्कूल और इस हाउस में जिससे जो अनीता है वो चलती है। अगर मान ले पहले केस में हमारे पास बीस किलोमीटर, दूस, दूसरे केस में स्पीड है पच्चीस किलोमीटर, इनका एलसीएम कितना निकलेगा हमारे पास, वो निकलेगा हंड्रेड किलोमीटर, ठीक है। और अगर हम बात करें ये है स्पीड, उसके बाद हंड्रेड किलोमीटर अगर हम टोटल डिस्टेंस मान लें तो हमारे पास इसको तय करने के लिए इसके पाँच घंटे लगेंगे, इसको लगेंगे चार घंटे, इसको लगेंगे चार घंटे। इन दोनों का गैप कितना है, वन आवर का, एक घंटे का, यानी साठ मिनट का। और हमें पता है जो पहला केस है इसमें जो चार मिनट लेट पहुंचती है यानी चार मिनट लेट, और दूसरे केस में दो मिनट पहले, दो मिनट पहले यानी पॉजिटिव ही जाती है दो मिनट। अगर हमें इन दोनों को यानी इसके बाद क्या आएगा माइनस थ्री माइनस टू, इन इन दोनों को ऐड कर लें यानी माइनस सिक्स कर लें, अगर हम इन दोनों को ऐड कर लें जो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी सिक्स, यानी हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं कि टाइम का जो गैप है वो है छः हर्ट्ज का। यहाँ पे साठ वैल्यू दी गई है, इसकी जो वैल्यू है हमें वो कितनी मिल चुकी है छः। इसका कितने गुना है, इसका है एक बटे दस गुना, एक बटे दस गुना इसका है, तो इसका जो डिस्टेंस माना है हमने हंड्रेड किलोमीटर, इसका भी कितना निकलेगा वन बाई टेन। इसको इसके साथ कैंसिल कर देना है, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी दस किलोमीटर का, यानी इन दोनों में जो डिस्टेंस है होम और कॉलेज में वो है दस किलोमीटर का। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन, दस किलोमीटर इसका बिल्कुल सही उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बारह number question, two places R and S are 800 kilometre apart from each other, यानी दो पार्ट हैं आर और एस जिसमें डिस्टेंस दिया गया है 800 किलोमीटर का। दो पर्सन्स आर से चलता है एस की तरफ at an interval of two hours, दो इंटरवल के हिसाब से, whereas A leaves R for S before B. The speeds of A and B is 40 kilometer per hour and 60 kilometer per hour respectively. B overtakes A at M, which is on the way on the way from on the way from R to S. What is the ratio of time taken by A and B to meet at M? यानी एक डिस्टेंस है जिसको आपको मान लेना है, ये है हमारे पास एक डिस्टेंस जिसमें एक पॉइंट है जिसका नाम है आर और यहाँ पे एक डिस्टेंस का नाम है एस। इनमें जो टोटल डिस्टेंस है वो है 800 किलोमीटर का। ए और बी की जो रेशो दी गई है स्पीड की वो दी गई है 40 किलोमीटर प्रति घंटा और जो बी की स्पीड दी गई है वो दी गई है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। अगर हम इनकी रेशो निकालें तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी चार बटे छः। चार बटे छः इनकी जो रेशो है वो यहाँ पे आ चुकी है इनकी स्पीड की। जो टाइम की रेशो होगी ये इसके बिल्कुल इन्वर्स होगी, आप सभी को पता होगा ये एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, इसलिए जो रेशो आएगी टाइम की, रेशो ऑफ टाइम, टाइम की रेशो क्या निकलेगी हमारे पास, वो आ जाएगी छः बटे चार, यानी ये कह सकते हैं थ्री रेशो टू, जिसका बिल्कुल सही उत्तर है डी ऑप्शन, यानी इसका राइट आंसर है डी ऑप्शन, थ्री रेशो टू जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टींथ नंबर क्वेश्चन, 12 और 13 क्वेश्चन बिल्कुल सेम है बट इसमें डिस्टेंस पूछा गया है। What is the distance from R, इनमें डिस्टेंस बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। इन दोनों पॉइंट्स में जो डिस्टेंस है वो है 800 किलोमीटर का, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। आर और एस में डिस्टेंस जो है वो है 800 किलोमीटर का। पूछा गया है what is the distance from R, यानी ये जो डिस्टेंस होगा आर से वो कितने का होगा। यहाँ पे ए की जो स्पीड है वो कितने दी है 40 और जो बी है इसकी स्पीड दी है 60। पूछा गया है what is the distance from R B where B overtakes A, यानी जिस पॉइंट पे, अ, जो बी है वो ओवरटेक करेगा ए को, वो हमसे बेसिकली यहाँ पे डिस्टेंस पूछा गया है। यहाँ पे हमें पता है जो ए की जो स्पीड है वो दी गई है चार चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। एक दूसरे को ओवरटेक कितने में करेंगे, यहाँ पे हमने जो टाइम की रेशो है वो निकाली है सिक्स रेशो फोर, यानी जो टाइम की रेशो है वो आ चुकी है सिक्स रेशो फोर, ठीक है, सिक्स रेशो फोर जो है वो हमारे पास टाइम की रेशो है और हमें पता है स्पीड जो है वो है 40, यानी हमारे पास जो डिस्टेंस है वो निकालना है चालीस इंटू छः कर देना है, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 240 किलोमीटर। यही इस क्वेश्चन में बेसिकली पूछा गया था। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन, दो, दो सौ चालीस किलोमीटर, इसका बिल्कुल राइट आंसर है सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन, चौदह number question. Ajay covers a certain distance with his own speed, but when he reduces his speed by 10 kilometer per hour, his time duration for the journey increases by 40 hours, while if he increases his speed by 5 kilometer per hour, his original speed he takes ten hours less than the original time taken, find the distance covered by him. यानी एक पर्सन जिसका नाम है अजय, इसके द्वारा अपनी जो स्पीड है वो रिड्यूस की जाती है 10 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से, और इसको उस सेम जर्नी को तय करने के लिए 40 घंटे का समय ज़्यादा लगता है। और अगर ये पहली वाली स्पीड यानी जो नॉर्मल स्पीड थी उससे 5 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से ओरिजिनल स्पीड से इंक्रीज़ कर दिया जाए तो इसके द्वारा 10 घंटे कम लिए जाते हैं उस सेम जर्नी को तय करने के लिए। हमसे पूछा गया है find the distance covered by him, यानी इसके द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया गया है वो हमसे यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है। सबसे पहले तो आपको एक फार्मूला पता है, speed is equal to distance over time, और टाइम पता है डिस्टेंस ओवर स्पीड, ठीक है। और एक होता है एक्चुअल टाइम का फार्मूला, एक होता है एक्चुअल टाइम का फार्मूला, ये एक एक्चुअल टाइम का फार्मूला होता है, ये होता है एस प्लस एस वन और एक इसके नीचे आएगा एस वन और इंटू कर देना है टी वन के साथ, और ए इक्वल होता है किसके, S one minus S two over S two into into T two. ये फार्मूला बेसिकली एक होता है जिससे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। पहले केस में इसके द्वारा जो अपनी स्पीड है वो डिक्रीज की जाती है, यानी दस, एस माइनस दस ओवर दस एज इट इज़ इंटू कर देना है फोर्टी, क्योंकि इसके द्वारा जो टाइम है वो इंक्रीज किया जाता है चालीस घंटे। और ये किसके इक्वल होगा, एस प्लस एस प्लस के कितनी स्पीड बढ़ाई गई पाँच किलोमीटर, और बटे कर देना है आपको पाँच इंटू टेन, और दस के साथ आपको कर देना है चालीस को, दस चौके चालीस और पाँच दूना दस। उसके बाद फोर एस, इसको आपको सॉल्व कर लेना है, फोर एस माइनस चालीस is equal to two S plus दस, टू एस प्लस दस, यहाँ पे इस तरफ आएगा इस टू एस हो जाएगा और ये इस तरफ जाके प्लस का हो जाएगा, यानी पचास। एस की जो वैल्यू आ चुकी है यहाँ पे वो आ चुकी है पच्चीस। एस की वैल्यू कितनी आई हमारे पास पच्चीस, जो कि स्पीड की वैल्यू आ चुकी है। और हमने उसके बाद निकालना है टाइम, टाइम की वैल्यू निकालनी है, यानी जो फर्स्ट इक्वेशन बनाई थी हमने इसमें आपको एस की जो वैल्यू है वो पुट कर देनी है। इसमें जो अब आप, अ, जो एस की वैल्यू है पुट करोगे तो आपको मिलेगा एस माइनस दस यानी पच्चीस माइनस दस पंद्रह, पंद्रह बटे दस इंटू चालीस, दस चौके चालीस, यानी आपको जो टाइम मिलेगा वो मिलेगा साठ घंटे। और आपकी स्पीड है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा। आपसे पूछा गया है डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना निकलेगा हमारे पास पच्चीस इंटू साठ, पच्चीस इंटू साठ आपको मिलेगा डिस्टेंस पंद्रह सौ किलोमीटर का, जो हमसे यहाँ पे इस क्वेश्चन में बेसिकली पूछा गया था। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन पंद्रह सौ किलोमीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पंद्रह number question, the driver of an ambulance sees a bus, यानी एक एम्बुलेंस ड्राइवर है जिसके द्वारा एक बस को देखा जाता है जो कि चालीस मीटर आगे है उस, अ, एम्बुलेंस से, और ट्वेंटी सेकेंड्स के बाद उसके द्वारा फिर से देखा जाता है जो कि साठ जो मीटर है वो पीछे रह चुकी है जो बस थी। हमसे पूछा गया है if the speed of the ambulance is thirty kilometre प्रति घंटा, यानी एम्बुलेंस की स्पीड है अगर तीस किलोमीटर प्रति घंटा, हमसे बस की जो स्पीड है वो बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। सबसे पहले तो देखिए आप यहाँ पे ये इंटरवल जो हुआ वो हुआ 40 मीटर का, और अगला जो इंटरवल हुआ वो हुआ 60 मीटर का। ये इंटरवल हुआ 60 मीटर का। इन दोनों इंटरवल को इसके द्वारा सबसे पहले तो इसके द्वारा 40 मीटर कवर किया जाता है और उसके बाद 60 मीटर आगे निकल जाती है, यानी इसके द्वारा टोटल डिस्टेंस कवर किया जाता है 100 मीटर का। कितने सेकंड में? 20 सेकंड में। 20 सेकंड में अगर इसके द्वारा 100 मीटर का डिस्टेंस कवर किया जाता है तो सबसे पहले तो आप ये जानिए एक सेकंड में कितना निकलेगा। एक सेकंड में इसके द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया जाएगा वो किया जाएगा 5 मीटर का। इसको किलोमीटर पर सेकंड में आपको, किलोमीटर पर हार में आपको इसको कन्वर्ट कर लेना है अठारह बटे पाँच करके। 5 के साथ 5 कैंसिल, आपको जो वैल्यू मिलेगी यहाँ पे वो मिलेगी 18 किलोमीटर प्रति घंटा। 18 किलोमीटर प्रति घंटा जो है ये स्पीड दोनों की आ चुकी है, बट हमें जो स्पीड दी गई है वो दी गई है, जो एम्बुलेंस की स्पीड है वो है 30 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी दोनों की स्पीड दी गई है ए प्लस बी, यानी एक मान लो एम्बुलेंस है एक दूसरी बस हो गई, इन दोनों की स्पीड कितनी दी गई है 30 किलोमीटर प्रति घंटा। हमें जो वैल्यू आ चुकी है वो आ चुकी है, हमें पूछा गया है स्पीड ऑफ बस की, जो एम्बुलेंस की वैल्यू है वो दी गई आ चुकी है हमारे पास 18, यानी 30 माइनस अठारह करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 12 किलोमीटर प्रति घंटा। ये जो वैल्यू है हमारे पास वो बस की स्पीड आ चुकी है। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन 12 किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन। दो रैबिट्स हैं यानी दो खरगोश हैं जो कि एक दूसरे की तरफ चलते हैं फ्रॉम ए टू बी और बी टू ए, यानी दो खरगोश हैं, ये मान लो दो पॉइंट हैं ए और बी, और एक खरगोश इस तरफ से इस तरफ चलता है और एक इस तरफ से इस तरफ चलता है। उसके बाद इनमें जो डिस्टेंस दिया गया है द क्रॉस ईच अदर, यानी क्रॉस करते हैं एक, एक दूसरे को after one hour and first rabbit reaches B five by six hour before the second rabbit reaches A, यानी इनमें जो, अ, टाइम का जो इंटरवल दिया गया है वो दिया गया है पाँच बटे छः घंटे, और उसके बाद before the second rabbit reaches A. Next दिया गया है if the distance between A and B is 50 kilometre, यानी इनमें जो डिस्टेंस दिया गया है वो दिया गया है 50 किलोमीटर का। हमसे पूछा गया है जो स्लोअर रैबिट है उसकी स्पीड हमसे बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है, जो फास्ट रैबिट है उसके द्वारा पाँच बटे छः घंटे जो है वो कम लिए जाते हैं सेम डिस्टेंस को तय करने के लिए। इस तरह के क्वेश्चन को आपको speed is equal to distance over time, ठीक है, और टाइम की वैल्यू डिस्टेंस ओवर स्पीड। और पहले केस में क्या होगा, जो 50 किलोमीटर प्रति घंटा के 50 किलोमीटर तय किया जाएगा वो किया जाएगा, पहला वाला जो खरगोश होगा वो मान लो एक्स घंटे लेता होगा, दूसरा वाला लेगा जो एक्स माइनस पाँच बटे छः घंटे लेगा, ठीक है। और टोटल जो स्पीड है वो कितनी निकलेगी हमारे पास, क्योंकि ये एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं तो हमारे पास जो टोटल स्पीड निकलेगी रिलेटिव स्पीड का फॉर्मूला लगेगा, टोटल जो स्पीड निकलेगी वो निकलेगी ए प्लस बी यानी S one plus S two, ये हमारे पास टोटल स्पीड निकलेगी S one plus S two. और हमें पता है कि distance is distance over speed होता है इज इक्वल टू टाइम, टाइम की वैल्यू कितनी होती है? Distance over speed. Total distance कितना है? पचास किलोमीटर का। स्पीड कितनी है हमारे पास? S one plus S two. ये दोनों कि, किसके इक्वल हैं? एक के, और इन दोनों को एक दूसरे के इक्वेट कर देना है। आपको जो एक्स की वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी पाँच बटे दो। पाँच बटे दो वैल्यू जो है वो हमें एक्स की मिलेगी। उसको उसके बाद नेक्स्ट आपको इसमें इस वैल्यू को पुट कर देना है फिफ्टी ओवर दो, पाँच बटे दो माइनस पाँच बटे छः, और यहाँ पे जो वैल्यू आएगी पचास ओवर यहाँ पे एलसीएम छः और दो तीन छः तीन, तीन बजे पंद्रह माइनस और यहाँ पे छः कम छः माइनस पाँच, यानी पचास बटे दस इंटू छः, दस एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी थर्टी किलोमीटर। इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी थर्टी किलोमीटर की, जो भी हमें ऑप्शन में नहीं दिया गया है। इसमें थोड़ा सा कोई एरर है इस क्वेश्चन में, ठीक है, बाद में इसको आपको एक्सप्लेन कर दिया जाएगा नेक्स्ट वाले वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है प्रणव वॉक्ड फाइव किलोमीटर प्रति घंटा, यानी प्रणव है जिसके जिसके द्वारा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से अपनी जो यात्रा है वो तय की जाती है। And then he took an auto, उसके बाद इसके द्वारा ऑटो लिया जाता है और रिमेनिंग पार्ट इसके द्वारा पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से तय किया जाता है। If he took ten hours for the entire journey, अगर इसके द्वारा टोटल दस घंटे पूरे इंटायर जर्नी को कवर करने के लिए जाते हैं। पूछा गया है what part of journey did he travelled by auto, यानी ऑटो के साथ इसके द्वारा जो अपनी जर्नी है वो कितनी तय की गई। If the average speed of the entire journey be 17 kilometre per hour, यानी टोटल जो यात्रा की जो इंटायर स्पीड दी गई है, एवरेज स्पीड वो दी गई है सत्रह किलोमीटर प्रति घंटा। इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको करना है एलिगेशन मिक्सचर से। सबसे पहले दी गया है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बाद नेक्स्ट वाला ऑटो वाला है पच्चीस किलोमीटर, ओवरऑल कितना है सत्रह, पाँच माइनस सत्रह बारह, और यहाँ पे आपकी वैल्यू आ जाएगी आठ। ये आ चुकी है आपकी रेशो आठ रेशो बारह, आठ रेशो बारह आपकी जो वैल्यू है वो यहाँ पे आ चुकी है। उसके बाद जब हम स्पीड की स्पीड पर जब जब हम एलिगेशन लगाते हैं, एलिगेशन मिक्सचर, तो हमें जो वैल्यू मिलती है वो मिलती है टाइम की। उसके बाद हमें पता है आठ रेशो बारह जो है वो हमारे पास वैल्यू आ चुकी है, और साथ ही हमें ये भी बताया गया है टोटल जो घंटे लगते हैं वो लगते हैं दस, यानी इन दोनों को ऐड करने के बाद हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी बीस घंटे, और इसकी वैल्यू कितनी ही दी है दस घंटे। हमसे पूछा क्या गया है, हमें पूछा गया है what part of journey did he travelled by auto, यानी ऑटो के साथ इसके द्वारा कितनी जो जर्नी है वो तय की जाती है। अगर इसका आधा कर रहे हैं तो इसका भी आधा करेंगे हम, इसका छः घंटे आ जाएगा, छः घंटे, और इसकी स्पीड है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, पच्चीस इंटू छः, पच्चीस इंटू छः इंटू यानी डेढ़ सौ किलोमीटर के द्वारा ऑटो के साथ जर्नी यात्रा तय की जाती है। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन डेढ़ सौ किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट सीरीज वाले क्वेश्चन थे, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन थे, एक दो क्वेश्चन था जो कि टफ पूछा गया था इस एग्जाम में।
पहला जो क्वेश्चन दिया गया है सीरीज का वो दिया गया है 18 नंबर क्वेश्चन। यहाँ पे 5 12 और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे हमसे पूछा गया है क्या यहाँ पे फिल होगा। सबसे पहले देखिए आप पाँच प्लस सात, पाँच प्लस सात करना है, आपको मिलेगी वैल्यू 12। उसके बाद नेक्स्ट वाला जो होगा, नेक्स्ट बारह प्लस सात प्लस तीन, बारह प्लस सात उन्नीस प्लस तीन बाईस, यानी इस सवाल का जो सही उत्तर है वो तो है 22, सी ऑप्शन। उसके बाद नेक्स्ट वाले स्टेप में भी देख लेते हैं कि इसकी जो लॉजिक है वो क्या लगा हुआ है। इसके बाद बाईस, बाईस प्लस दस, यानी इन दोनों को ऐड कर लेना है, 10 आ जाएगा। उसके बाद ये जो लास्ट वाला है 3, इसका कर देना है आपको स्क्वायर, बाईस प्लस दस बत्तीस, बत्तीस प्लस नौ इकतालीस, यानी हमारा जो लॉजिक है वो बिल्कुल वैलिड है। उसके बाद नेक्स्ट वाले स्टेप में भी हम देख लेते हैं, इकतालीस प्लस इन दोनों को ऐड करना है, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 19, इन दोनों को इन दोनों को ऐड करने के बाद आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 19। उसके बाद यहाँ पे स्क्वायर किया, इसके बाद करना है आपको क्यूब, यानी यहाँ पे आ जाएगा सत्ताईस, इक्कीस, इकतालीस प्लस उन्नीस, साठ प्लस सत्ताईस, सतासी, यानी यहाँ पे वैल्यू आ चुकी है। यानी हमारा जो लॉजिक है वो बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल सही है। इसका जो सही उत्तर है वो है सी ऑप्शन 22। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 19 नंबर क्वेश्चन। यहाँ पे अगेन एक सीरीज से क्वेश्चन पूछा गया है, इसमें बहुत अच्छा लॉजिक इनके द्वारा लगाया गया है। वैसे तो पहले दो क्वेश्चन जो थे इनमें बिल्कुल अच्छे लेवल का लॉजिक इनके द्वारा लगाया गया है। सबसे पहले देखिए जो पहले पे लॉजिक लगेगा वो लगेगा, सबसे पहले आपको 14 को डिवाइड करना है 2 के साथ और ऐड कर देना है 5, सात प्लस पाँच बारह, यानी इस सवाल का उत्तर तो है सही बी ऑप्शन 12। उसके बाद बारह बटे दो करेंगे हम, बारह बटे दो, उसके बाद प्लस कर देना है 7, यानी यहाँ पे जो नंबर ऐड करेंगे वो करेंगे प्राइम नंबर्स। यहाँ पे वैल्यू आ चुकी है हमारे पास तेरह, तेरह प्लस तेरह बटे दो करेंगे हम तो उसके बाद हमने ऐड करना है प्राइम नंबर, अगला जो होगा वो होगा 11। यहाँ पे six point five, six point five plus seven, यहाँ पे हमारी वैल्यू आ चुकी है 13.5। ये यहाँ पे छः प्लस छः पॉइंट पाँच प्लस ग्यारह यानी सत्रह पॉइंट पाँच, सत्रह पॉइंट पाँच, यहाँ पे ग्यारह प्लस छः पॉइंट पाँच, ग्यारह प्लस छः पॉइंट पाँच वैल्यू आ चुकी है सत्रह पॉइंट पाँच, यानी हमारी जो लॉजिक है वो बिल्कुल वैलिड है। इसका जो सही उत्तर है वो है बी ऑप्शन 12। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट देखिए जो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है 20 नंबर क्वेश्चन। 20 नंबर क्वेश्चन अगेन एक सीरीज से पूछा गया है, इस पे भी बहुत अच्छा इनके द्वारा लॉजिक लगाया गया है। सबसे पहले देखिए 15, 15 को आपको मल्टीप्लाई करना है 0.2 के साथ और आपको ऐड कर देना है 2। जितना हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे उतना ही आपको यहाँ पे ऐड कर देना है। जब आप इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 3। 3 प्लस 2 करने के बाद आपको वैल्यू मिली 5, यानी 5 हमारे पास जो वैल्यू है वो आ चुकी है। उसके बाद नेक्स्ट वाला जो स्टेप है वो भी हम चेक कर लेते हैं कि हमारा लॉजिक जो है वो बिल्कुल सही है कि नहीं है। उसके बाद पाँच इंटू जीरो पॉइंट तीन प्लस जीरो पॉइंट तीन, पाँच तीन पंद्रह यानी वन पॉइंट फाइव, पाँच तीन पंद्रह वन पॉइंट फाइव यहाँ पे आएगा तीन, यहाँ पे तीन आएगा, वन पॉइंट फाइव प्लस तीन, हमारे पास बिल्कुल लॉजिक जो है वो बिल्कुल वैलिड है, फोर पॉइंट फाइव बिल्कुल इक्वल है। उसके बाद नेक्स्ट वाले स्टेप में आपको डायरेक्ट ही करना है, सेवन पॉइंट नाइन इंटू कर देना है zero point six plus zero point six और इसको आप सॉल्व करके देख सकते हो। इसकी जो वैल्यू मिलेगी आपको वो मिलेगी टेन पॉइंट सेवन फोर। इसका जो सही उत्तर है वो है डी ऑप्शन में सेवन, टेन पॉइंट सेवन फोर जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है डी ऑप्शन में। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन लॉजिक भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास इक्कीस number question, find the sum of first thirty natural numbers, यानी पहले जो तीस नेचुरल नंबर्स हैं इनका बेसिकली सम हमसे पूछा गया है। इसको करने का एक फॉर्मूला होता है N N plus one over two, और हमें पता है टोटल कितने हैं तीस, तीस इंटू इकतीस ओवर दो, दो एकम दो, दो पंद्रह दूना तीस, इसको मल्टीप्लाई कर लेना, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी इकतीस को पंद्रह के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद वो मिलेगी चार सौ पैंसठ, यानी इसका जो सही उत्तर है वो है सी ऑप्शन में चार सौ पैंसठ। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा सी ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है बाईस नंबर क्वेश्चन। हमसे हमें दिया गया है fifty six percent of Y, यानी y into fifty six over hundred, ये किसके कुल दिया गया है, ये दिया गया है, अ, एक सौ बयासी के, एक सौ बयासी के कुल यहाँ हमें दिया गया है। इसको करना क्या है, एक सौ बयासी इंटू सौ बटे कर देना है फिफ्टी सिक्स, छप्पन। उसके बाद चौदह चौके छप्पन, चौदह एकम चौदह, चौदह तीन बयालीस, चौदह तीन बयालीस, यहाँ पे तेरह के साथ इसको काट देना है और चार एकम चार, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पच्चीस दो सौ पचास, दो सौ पचास प्लस पचहत्तर, यानी इसकी जो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वो आ चुकी है तीन सौ पच्चीस, यानी इसका जो सही उत्तर है वो है सी ऑप्शन तीन सौ पच्चीस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है which of the following ratios is greater. इन दोनों में सत्रह रेशो अठारह और दस रेशो ग्यारह में दोनों में से पूछा गया है, इसमें से ग्रेटर कौन सा रेशो है वो हमसे बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको कुछ नहीं करना, सत्रह बटे अठारह और नेक्स्ट है दस बटे ग्यारह, इन दोनों में डिफरेंस कितना है एक एक का, यानी हमें कोई एलसीएम वगैरह भी लेने की जरूरत नहीं है। जो हमें इसमें जो पहले वाला है यानी इनमें हम ये लिख सकते हैं, जो भी माइनस करने के बाद जो वैल्यू आएगी वो हम इसके नीचे लिख सकते हैं, सत्रह रेशो सत्रह बटे एक और दस बटे एक, इन दोनों में बड़ा कौन सा है वो है सत्रह, यानी ये वाला जो है वो हमारा बिल्कुल राइट आंसर होगा ए ऑप्शन। सत्रह बटे अठारह जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौबीस number question, in a palace supplies are available for thirty five days for only seventy five people, यानी एक सप्लाई की जाती है एक पैलेस में जिसमें पैंतीस दिनों के लिए ये सप्लाई चलती है पचहत्तर लोगों के लिए, और पंद्रह गेस्ट एक दिन पैलेस में आते हैं एक वेकेशन के लिए, एक दिन के लिए, और हमसे पूछा गया है ये सप्लाई कितने दिन के लिए सफिशिएंट होगी, ये बेसिकली हमसे यहाँ पे पूछा गया है। ये क्वेश्चन बेसिकली कैंसिल कर दिया गया था क्योंकि दिए गए ऑप्शन में इसका जो आंसर था वो हमें नहीं दिया गया, यानी जिस अकॉर्डिंग इनके द्वारा क्वेश्चन पूछा गया था, क्योंकि इनके द्वारा पूछा गया है बाद में जो लोग आए उनके साथ साथ ये सप्लाई कितने दिन चलेगी, सफिशिएंट कितने दिन के लिए होगा, ये बेसिकली यहाँ पे पूछा गया, बट इनके द्वारा कोई भी जो है ऑप्शन हमें नहीं दिया गया। इस प्रकार के क्वेश्चन को करना कैसे है, सबसे पहले देखिए 35 दिन के लिए चलती थी और 75 लोगों के लिए होते थे, और बाद में कितने लोग हो चुके हैं, प-, अ, 75 प्लस 15 यानी टोटल हो चुके हैं 90, पंद्रह पाँच पचहत्तर, पंद्रह छः के नब्बे। इसको आप सॉल्व करके देख लेना, आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 29.16। 29.16 किसी भी ऑप्शन में हमें नहीं दिया गया। इस क्वेश्चन को कर दिया गया था कैंसिल, बट करना आपको इसी प्रकार है। इसका सही उत्तर था 29.16 डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 25 नंबर क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को भी कैंसिल कर दिया गया था क्योंकि इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर इनके द्वारा ऑप्शन में नहीं दिया गया था। इसमें कहा गया था कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस दिया गया है 2 सालों के लिए वो दिया गया है एक सौ बीस, एक सौ बाईस, एक सौ बाईस पाँच प्रतिशत के हिसाब से। अगर हम 2 सालों का कंपाउंड इंटरेस्ट लगाएं 5% के हिसाब से तो हमें वैल्यू मिलेगी 10.25%। और इसी तरह सिंपल इंटरेस्ट कितना निकलेगा, पहले साल भी 5%, दूसरे साल भी, यानी 10%। इन दोनों का डिफरेंस कितना है हमारे पास 0.25। 0.25 की वैल्यू कितनी है 122। हमने यहाँ पे 100 की जो वैल्यू है वो यहाँ से निकाल लेनी है। आप सॉल्व करके देख सकते हो, इसको आपको मल्टीप्लाई कर देना है, यानी अगर हम इसको 4 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें इसकी जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 1% की, यानी अगर हमने फ-, 4 की इस-, इसके साथ मल्टीप्लाई करी है तो इसके साथ भी करनी पड़ेगी। जब हम 122 को 4 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 488। 1% की वैल्यू है 488 और हमें पता है 100% बनाने के लिए 2 जीरो यहाँ पे लगाई गई, 2 जीरो यहाँ पे भी लगानी पड़ेगी, यानी 48,800 जो है इसका बिल्कुल सही उत्तर था। बट दिए गए चार ऑप्शन में किसी में भी इस प्रकार का ऑप्शन हमें नहीं दिया गया क्योंकि इनके द्वारा सम पूछा गया है, जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो बेसिकली यहाँ पे पूछी गई थी। इसका जो सही उत्तर है वो है 48,800 रुपये। ये थे 25 क्वेश्चन जो मैथमेटिक्स से इस एग्जाम में पूछे गए थे। इसके बाद वाला जो सेक्शन था वो था जो जीके वाले क्वेश्चन का पूछा गया था, यानी सेक्शन बी जो था वो था जीके वाला क्वेश्चन का। पहला क्वेश्चन पूछा गया था 26 नंबर क्वेश्चन, 2017 में जो इंडियन एशियन यूथ समिट हुआ था 14 से लेकर 19 अगस्त 2017 तक, ये किस सिटी के द्वारा होस्ट किया गया था? ये जो समिट हुआ था ये हुआ था भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। इसका सही उत्तर था C option Bhopal. Next question पूछा गया था 27 number question, under project Navika Sagar Parikrama which will commerce commence in September 2017, a team of women officers of the Indian Navy would, um, circumnavigate the globe on an Indian built sailboat named। यानी एक प्रोजेक्ट था जिसका नाम था नविका सागर परिक्रमा। 2017 में सितंबर में स्टार्ट किया गया था इस प्रोजेक्ट को। इस प्रोजेक्ट का जो नाम रखा गया था वो क्या रखा गया था? इसका जो मेन मोटिव था पूरे ग्लोब को कवर करना था, यानी तय करना था इस परिक्रमा का मेन मोटिव था। इसका जो सही उत्तर था वो था D option I N S V Tarini. इसका जो सही उत्तर था वो था D option I N S V Tarini, D option. Next question पूछा गया था 28 नंबर क्वेश्चन, ऑन अगस्त 18 2017 which Asian country launched its first cyber court specializing in handling interest related cases. यानी 18 अगस्त 2017 को किस एशियाई देश ने लॉन्च किया था पहला cyber court specializing internet related cases को रिजॉल्व करने के लिए? ये किया गया था चाइना के द्वारा। इसका सही उत्तर है B option China. Next question देखिए 29 number question, on August 18 2017 Power Grid Corporation announced that it will get a loan 500 million dollar from international international financial institution for its various projects. यानी किस बैंक से ये जो पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन है इनके द्वारा लोन अनाउंस किया गया था 2017 में 500 मिलियन डॉलर का। ये जो बैंक है वो है, अ, एशियन डेवलपमेंट बैंक का। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ए ऑप्शन एशियाई विकास bank. A option is the बिल्कुल राइट आंसर होगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 30 number question, which among the following cricketer has continued to be the world's top ranked one day batsman in the latest ICC one day international rankings released in Dubai on August 18 2017। 18 अगस्त 2017 को जो रैंकिंग रिलीज की गई थी, विश्व का टॉप रैंक्ड जो वन डे बैट्समैन है वो कौन बना था, ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसका जो सही उत्तर है वो है A option Virat Kohli. Virat Kohli ये बने थे world's top ranked one day batsman. इसका सही उत्तर था Virat Kohli, A option. Next question देखिए 31 number question, who among the following has won a silver medal. किसके द्वारा जैवलिन थ्रो में जो एक चैंपियनशिप हुई थी, इसमें नॉटविल में हुई थी जो स्विट्जरलैंड में हुई थी, इसमें जो सिल्वर मेडल जीता गया था वो किसके द्वारा जीता गया था? इसका जो सही उत्तर था वो था रिंकू हुड्डा, डी ऑप्शन रिंकू हुड्डा। एक क्वेश्चन पूछा गया था अमेंडमेंट से, ये पूछा गया था requesting and acquisition of immovable property amendment bill 2017, यानी रिक्विजिशन और एक्विजिशन करने के लिए इमूवेबल प्रॉपर्टी अमेंडमेंट बिल 2017 जो अमेंडमेंट की गई थी, इसमें कंपनसेशन अमाउंट जो है payable the, uh, time of acquisition of immovable property by the central government was introduced in the Lok Sabha. Lok Sabha में इंट्रोड्यूस किया गया था। ये पूछा गया है the bill is an amendment to the original act that came into force in, यानी ये जो ओरिजिनली एक्ट था वो कब फोर्स में आया था, ये बेसिकली क्वेश्चन था। इसका जो सही उत्तर था वो था ए ऑप्शन 1952, ए ऑप्शन 1952।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 33 number question, a bill providing for setting up the Indian Institute of Petroleum and Energy in dash was introduced in the Lok Sabha on July 18 2017। यानी 18 जुलाई 2017 में जो लोकसभा में एक इंट्रोड्यूस किया गया था एक बिल, जिसके माध्यम से Indian Institute of Petroleum and Energy setup किया जाएगा। ये कहाँ पे किया जाएगा? इसका जो सही उत्तर था वो था डी ऑप्शन आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में किया जाएगा। इसका राइट आंसर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था बेस्ट एग्जांपल जो है एक्सटेंशन ऑफ, यानी जो लुप्त हो चुक हो रहे हैं species due to man's intervention, इसका जो बेस्ट एग्जांपल है वो पूछा गया था। इसका जो राइट आंसर है वो है डोडो। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर था डोडो। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 35 number question, which of the following utilises sunlights in a direct fashion, यानी किसके द्वारा जो यूटिलाइज किए जाते हैं सनलाइट डायरेक्ट फैशन में, ये किसके द्वारा जो हैं वो, अ, यूटिलाइज किए जाते हैं। इसका जो राइट आंसर था वो था ए ऑप्शन फोटोवोल्टिक सेल। इसका सही उत्तर था ए ऑप्शन फोटोवोल्टिक सेल। इसमें पूछा गया था जो 36 नंबर क्वेश्चन है, जो इंटरनेट में हम एक टर्म यूज करते हैं डब्ल्यू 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 यानी फोर बार डब्ल्यू, इसमें जो डब्ल्यू जो फोर्थ है, फोर्थ डब्ल्यू जो है इसका फुल फॉर्म बेसिकली पूछा गया था। इसका जो फुल फॉर्म है वो है वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म, यानी इसका च-, सही उत्तर था वो है B option worm. World wide web जो फोर्थ है इसका जो फुल फॉर्म है वो है वॉर्म। इसका राइट आंसर है B option worm. Next question देखिए सैंतीस number, number question, I P V six address जो है इसका साइज पूछा गया था। इसका जो राइट आंसर है वो है बी ऑप्शन 128 बिट्स का, यानी आई पी वी फोर होता है इसका जो होता है वो होता है 64 बिट का, सॉरी 32 बिट्स का, 32 बिट्स का होता है जो, जो होता है आई पी वी फोर का, आई पी वी फोर का, और आई पी वी सिक्स का होता है 128 यानी 128 बिट्स का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था the constitution of India recognises, यानी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के द्वारा किस चीज़ को रिकॉग्नाइज किया जाता है। इसका जो राइट आंसर है वो है C option religious linguistic minorities, religious linguistic और माइनॉरिटीज, इन सभी को रिकॉग्नाइज किया जाता है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। इसका राइट आंसर है सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 39 number question, during which of the following Mughal emperors rule number of Hindus employed by emperors administration was the highest, यानी कौन से मुगल एम्परर रूलर थे जिनके समय में जो हिंदू थे वो सबसे ज़्यादा इनकी सेना में भर्ती थे, ये हाईएस्ट किस मुगल एम्परर के केस में है। इसका जो राइट आंसर है वो है औरंगजेब। इसका सही उत्तर है D option Aurangzeb. Next question देखिए 40 नंबर क्वेश्चन, अम, जो हमारे पास द मनसबदारी सिस्टम है इसको इंट्रोड्यूस किया गया था अकबर के द्वारा, ये किस देश से बोरो किया गया है, यानी जो मनसबदारी सिस्टम अकबर के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था, बोरो किया गया था, वो कहाँ से इसके द्वारा बोरो किया गया था। ये जो बोरो किया गया था, अ, वो किया गया था मंगोलिया देश से। इसका सही आंसर है सी ऑप्शन मंगोलिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इकतालीस number question, who among the following is said to have witnessed the reigns of eight Delhi sultans, यानी निम्न में से किसे दिल्ली के आठ सुल्तानों की सल्तनत का साक्षी कहा जाता है? ये कहा जाता है आमिर खुसरो को। इसका राइट आंसर है D option Amir Khusro. Next question पूछा गया था the president of India referred the Ayodhya issue to the Supreme Court under which article, यानी राष्ट्रपति जो है इनके द्वारा अयोध्या इशू जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दिया गया था। ये किस आर्टिकल के तहत किया गया था? ये किया गया था आर्टिकल 143 के तहत। इसका सही उत्तर है ए ऑप्शन 143 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था तिरतालीस number question, right to privacy as a fundamental right is implied in. Right to privacy जो है ये एक फंडामेंटल राइट है, ये किस फंडामेंटल का पार्ट है, यानी कौन सा मेन मेन सा, अ, जो फंडामेंटल राइट है उसका एक पार्ट है जिसका नाम है right to privacy. Right to privacy जो है ये है part right to life and personal liberty का। इसका राइट आंसर है B option right to life and personal liberty. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दो सेशन जो होते हैं पार्लियामेंट के, इनमें मैक्सिमम जो इंटरवल गैप होना चाहिए वो कितने का मैक्सिमम हो सकता है, ये पूछा गया था। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन छः महीने का मैक्सिमम गैप हो सकता है, इससे ज़्यादा गैप नहीं हो सकता। इसका राइट आंसर था बी ऑप्शन छः महीने। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पैंतालीस number question, with reference to inflation in India which of the following statements is correct, यानी इन्फ्लेशन के यानी महँगाई के केस में पूछा गया है कौन सी स्टेटमेंट हमें इस चारों स्टेटमेंट्स में सही दी गई है। इसका जो राइट आंसर है वो है सी ऑप्शन, जब महँगाई होगी तो जो आरबीआई है इसको कंट्रोल करने के लिए जो मनी का जो सर्कुलेशन है इसको कंट्रोल करेगा, इसको डिक्रीज करेगा। इसका राइट आंसर है C option, decreased money circulation helps in controlling the inflation. Right answer इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था which of the following brings out the consumer price index number of industrial workers, यानी सीपीआई जो है फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स, इनका, इनकी जो रिपोर्ट है वो किसके द्वारा जो है वो लाई जाती है, ये पूछा गया था। इसका जो राइट आंसर है वो है C option labour bureau. Labour bureau जो है इनके द्वारा इस सारे डाटा को यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के केस में इंडस्ट्रियल वर्कर्स की जो रेवेन्यू है वो फिक्स की जाती है लेबर ब्यूरो के द्वारा। इसका राइट आंसर है C option the labour bureau. एक क्वेश्चन पूछा गया था गोल्डन रेवोल्यूशन से, गोल्डन रेवोल्यूशन किस चीज़ से एसोसिएट है? ये जो गोल्डन रेवोल्यूशन है ये एसोसिएट है हॉर्टिकल्चर एंड हनी से। यहाँ पे दिया गया था ओनली हॉर्टिकल्चर, बट ये हॉर्टिकल्चर और हनी दोनों से एसोसिएट है। इसका राइट आंसर है D option horticulture and honey. Next question पूछा गया था फोर्टी एट्थ नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया था a country is said to be kept in debt trap if, यानी किस देश को हम डेट ट्रैप की यानी एक ऋण के केस में फंसा हुआ कह सकते हैं, ऋण के जाल में फंसा कहा जा सकता है, वो किस केस में कहा जा सकता है? इसका जो राइट आंसर है बेसिकली वो दिया गया है बी ऑप्शन में। It has to borrow to make interest payments on outstanding loans, वह बकाया ऋण का ब्याज चुकाने के लिए उधार देगा। इसका राइट आंसर है B option. It has to borrow to make interest, यानी इंटरेस्ट को पे करने के लिए उसके द्वारा, उस देश के द्वारा किसी और चीज़ से बोरो किया जाएगा, उसको, उसकी कंडीशन होगी डेट ट्रैप वाली। इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, जीएसटी के केस में पूछा गया था कौन सी स्टेटमेंट है जो कि बिल्कुल सही दी गई है। इसमें सबसे पहले दी गई थी कास्केडिंग इफेक्ट को रिड्यूस करना, यानी दो बार डबल टैक्सेशन को रिड्यूस करने को हम बोलते हैं कास्केडिंग इफेक्ट, ये बिल्कुल सही है। उसके बाद it is a comprehensive indirect tax, ये बिल्कुल इनडायरेक्ट टैक्स है, एक्साइज कस्टम जो है इसमें इंक्लूड है, इसीलिए ये इनडायरेक्ट टैक्स का पार्ट है। Aimed at foreign, foreign common domestic market, आम घरेलू बाजार को तैयार करने के लक्ष्य है, ये भी बिल्कुल सही है। उसके बाद अल्कोहल और पेट्रोलियम को इसको एग्जाम्प्ट किया गया है, इसमें से बाहर रखा गया है, ये भी बिल्कुल सही है। यानी इसका आंसर बनेगा D option, all of the above are correct, D option is the correct answer. Next question देखिए, जो लास्ट क्वेश्चन था जीके का, जो इस एग्जाम में बेसिकली पूछा गया था, India's current account deficit in balance of trade is mainly due to. India जो है भारत के व्याप व्यापारांतर आयात और निर्यात के कुल मूल्य का अंतर में वर्तमान लेखा घाटे का मुख्य कारण कौन सा है, ये पूछा गया था। इसमें सबसे पहले दिया गया था increasing import of oil and petroleum, ये बिल्कुल सही है। Increasing import of gold and silver, ये भी बिल्कुल सही है। उसके बाद इंक्रीजिंग फूड ग्रेन्स वगैरह, ये भी बिल्कुल सही है। और आयरन स्टील वाला भी सही है, बट जो ऑल ऑफ द अबव है वो ऑप्शन हमें नहीं दिया गया, इसलिए जो इसका राइट आंसर था वो था ए ऑप्शन, ए बी और सी आर करेक्ट। इसका राइट आंसर है A option, A B C are correct. वैसे ये चारों स्टेटमेंट बिल्कुल राइट हैं, करेक्ट हैं। नेक्स्ट 25 क्वेश्चंस Reasonin के इस एग्जाम में पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन Reasonin का पूछा गया था, फिफ्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, इक्यावन number question, find the minimum number of straight lines required to make the given figure, यानी कितनी स्ट्रेट लाइन रिक्वायर है मिनिमम, कम से कम कितनी रिक्वायर है जिससे ये फिगर बन सके, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए, ये तो सबसे वाली ऊपर वाली हो गई, एक तो ये वाली, उसके बाद एक ये वाली होगी और एक ये वाली होगी और एक ये वाली होगी, यानी टोटल फोर जो होगी वो हमारी हॉरिजॉन्टली होगी। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक ये वाली होगी, एक ये वाली, एक ये वाली, एक ये वाली, एक ये वाली, यानी हमारे पास जो पांच हैं वो क्या हो चुकी हैं वर्टिकली, ये हो चुकी हैं हॉरिजॉन्टली, ये हो चुकी हैं वर्टिकली पाँच, एक दो तीन चार पाँच, यानी पाँच हो चुकी हैं हमारे पास वर्टिकली। उसके बाद ये जो देखें इंक्लाइंड जो हमें दी गई हैं ये लाइंस, इनको भी हमने कवर करना है। सबसे पहले तो आप ये देखिए, ये वाली होगी एक, एक ये वाली होगी दो, उसके बाद तीन चार और उसके बाद पाँच छः सात आठ, आठ ये वाली हमारे पास हो चुकी हैं, यानी आठ लाइंस हमारे पास जो इंक्लाइंड हैं वो हो चुकी हैं। आठ प्लस पाँच तेरह प्लस चार, यानी टोटल जो लाइंस हैं इस फिगर में वो हैं सत्रह, जो कि मिनिमम इस फिगर को बनाने के लिए हमें ज़रूरी हैं। इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन सत्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fifty second number question, which of the following figures best depicts the relationship among criminals, thieves and जजेस। यानी इनको हमने वेन डायग्राम्स में रिप्रेजेंट करना है इस रिलेशनशिप को, जिसमें हमने क्रिमिनल्स, थीव्स और जजेस को हमने इस रिलेशनशिप में फाइंड करना है, किसमें बेस्ट दिया गया है, ये बेसिकली हमें पूछा गया है। इसका जो राइट उत्तर है वो है बी ऑप्शन। जो थीव्स होते हैं ये सारे के सारे क्या हैं, क्रिमिनल हैं, ये यहाँ पे आ गया, यानी ये हो गए थीव और उसके बाद ये हो गए क्रिमिनल, और जो जजेस होंगे वो अलग से होंगे, ये हो गए जजेस। यानी इसका जो राइट उत्तर है वो है बी ऑप्शन। ये जो है क्रिमिनल और थीव्स ये दोनों एक फिगर में बनेंगे और जो जज बनेगा वो अलग फिगर में बनेगा। इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन। आप सभी को I hope ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी थर्ड नंबर क्वेश्चन, इसमें आपसे पूछा गया है find the number of triangles. इन इसमें फिगर में पूछा गया है टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितनी है, ये पूछा गया है। इस फिगर में जो टोटल जो ट्रायंगल्स हैं वो हैं चौबीस। इसका राइट उत्तर है सी ऑप्शन चौबीस। वो कैसे होंगे, सबसे पहले तो आप देखिए ये वाली होगी दो तीन चार, ये होगी छोटी स छोटी जो है ट्रायंगल्स, उसके बाद पाँच छः सात आठ, यानी छोटी जो है हमारे पास वो हो चुकी हैं आठ ट्रायंगल्स। उसके बाद चार जो हैं ये मिलके बनेंगी, यानी एक दो तीन चार, यानी चार दो दो मिलके बनेंगी। उसके बाद चार तीन तीन को मिला के बनाया जाएगा, उसके बाद चार फिर बनेंगी और चार जो बड़ी वाली ट्रायंगल्स हैं सभी ऊपर वाली और नीचे वाली को मिला के चार ट्रायंगल और बनेंगी, यानी आठ चार बारह सोलह चार बीस और चौबीस, यानी टोटल जो ट्रायंगल्स बनेंगी इस फिगर में वो बनेंगी चौबीस। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट उत्तर होगा चौबीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन, इसमें दिया गया है of of the following two statements both of which can not be true.
But both can also be false, which are these two statements. यानी वो स्टेट हम स्टेटमेंट हमने फाइंड करनी है जो कि ट्रू नहीं हो सकती और वो फॉल्स हैं। ये पूछा गया है ये कौन सी स्टेटमेंट हमें दी गई है। इसका जो राइट उत्तर है वो है सी ऑप्शन। वो कैसे? सबसे पहली स्टेटमेंट देखिए, जो पहली है ऑल मशीन्स मेक नॉइस, सारी जो मशीन्स हैं इनके द्वारा शोर किया जाता है, नॉइस की जाती है। फर्स्ट स्टेटमेंट में दिया गया है। उसके बाद थर्ड स्टेटमेंट इसके बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्ट करती है, जिसमें दिया गया है नो मशीन मेक्स नॉइस, यानी कोई भी मशीन शोर नहीं करती। ये दोनों ही स्टेटमेंट एक दूसरे के विरुद्ध हैं, यानी इनमें से दोनों में से कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं हो सकती। इसका जो राइट उत्तर है वो है C option, first and third are is correct. इसका राइट उत्तर है सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, पचपन नंबर क्वेश्चन। इसमें इंसर्ट करना है अर्थमेटिक साइंस को, ताकि इस इक्वेशन में फिल करने के बाद हमें जो संख्या मिले वो मिले सोलह। ये पूछा गया है इसमें हम क्या फिल करें। सबसे पहले तो आपके बोर्ड मास का आपको फार्मूला आना चाहिए, क्योंकि इसी हिसाब से ये अर्थमेटिक वाले जो क्वेश्चन होते हैं इनको बोर्ड मास के हिसाब से ही हैंडल किया जाता है। इसका जो राइट उत्तर है वो है प्लस और मल्टीप्लाई। वो कैसे अप्लाई होगा देखिए, सबसे पहले आठ प्लस चार और मल्टीप्लाई टू। सबसे पहले तो देखिए आठ एज इट इज़ आएगा, यानी सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन का साइन आता है, यानी आठ एज इट इज़, चार दूना आठ, आठ ये आ जाएगा, यानी टोटल जो संख्या बनी हमारे पास वो बन चुकी है सोलह। इसका जो राइट उत्तर है वो है ए ऑप्शन, प्लस और मल्टीप्लिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन। इसमें एक सीरीज दी गई है, यानी इसको सॉल्व करने के बाद हमें आठ मिलता है, इसको सॉल्व करने के बाद हमें छः मिलता है, इसको सॉल्व करने के बाद हमें अगेन छः मिलता है। हमें पूछा गया है इन दोनों नंबर्स को सॉल्व करने के बाद हमें कौन सा नंबर मिलेगा, ये हमसे पूछा गया है। सबसे पहले देखिए आप लॉजिक इसमें क्या लगाया गया है, आठ प्लस चार, आठ प्लस चार और माइनस कर देना है आपको इन दोनों का एडिशन, वन प्लस थ्री, ये इक्वल आ चुका है हमारे आठ प्लस चार बारह, बारह माइनस चार इज इक्वल टू आठ, जो कि इसके बिल्कुल इक्वल है। उसके बाद सेकंड पे भी हम इसको अप्लाई करके देखते हैं, तीन प्लस सात दस और माइनस कर देना है चार, तीन प्लस एक चार, यानी हमारा लॉजिक बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल सही लॉजिक है हमारा। इस पर भी अप्लाई करना है इस सेम लॉजिक को, पाँच प्लस छः ग्यारह, ग्यारह माइनस चार सात, यानी हमारा जो राइट उत्तर है इस क्वेश्चन का वो है सी ऑप्शन, सात जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है सी ऑप्शन सात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिफ्टी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन। अगर हम प्लस को चेंज करते डिवाइड में, इसी तरह मल्टीप्लिकेशन को हम माइनस में, इसी तरह के सारे जो नंबर दिए गए हैं, यानी सभी जो साइंस दिए गए हैं इनको हमने इंटरचेंज करना है एक दूसरे के साथ। हमसे पूछा गया है इस फिगर को सॉल्व करने के बाद, यानी इस वैल्यू को सॉल्व करने के बाद हमें क्या प्राप्त होगा, ये बेसिकली क्वेश्चन में पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए नाइन है हमारे पास, नाइन को आपको एज इट इज लिख लेना है और प्लस को हम डिवाइड लिखेंगे, यानी ये इसके नीचे आ जाएगा, तीन इसके नीचे आ जाएगा। उसके बाद डिवाइड का जो अर्थ दिया गया है वो दिया गया है हमें, डिवाइड का अर्थ डिवाइड का अर्थ यहाँ पे इनके द्वारा दिया गया है गुना, क्योंकि यहाँ पे इनके द्वारा बाय मिस्टेकली प्लस इसको साइन लिखा गया है। इसी तरह यहाँ पे भी इनके द्वारा इसको प्लस में गलती से लिखा गया है। इस क्वेश्चन में मिस प्रिंटिंग है, ठीक है। और आपको याद रखना है यहाँ पे डिवाइड का जो अर्थ है वो है गुना, यानी यहाँ पे डिवाइड यूज़ किया गया है, इसका मतलब क्या है हमारे पास गुना, मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन कर देना है फोर के साथ। उसके बाद माइनस का जो हमारे पास जो सिंबल है वो है माइनस मीन्स प्लस, इसको प्लस कर देना है किससे, आठ से। और जो मल्टीप्लिकेशन है इसका अर्थ है हमारे पास माइनस, माइनस कितना आएगा दो हमारे पास। उसके बाद बोर्ड मास का आपको फार्मूला आप सभी को पता होगा, बोर्ड मास। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, डिवीजन कर लेनी है। तीन तीन नौ यानी तीन आ जाएगा और चार एज it is plus आठ माइनस दो। उसके बाद नेक्स्ट वाला स्टेप क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन कर लो। मल्टीप्लिकेशन यानी इसको मल्टीप्लिकेशन करने के बाद हमारे पास वैल्यू आएगी बारह प्लस आठ एज it is minus दो, बारह प्लस आठ बीस माइनस दो, यानी हमारी जो वैल्यू आएगी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद वो आएगी अठारह। इसका राइट उत्तर है सी ऑप्शन। अठारह जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट उत्तर होगा सी ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बिल्कुल इजी लेवल का क्वेश्चन पूछा गया था, एक सीरीज से आपसे पूछा गया था इसके बाद कौन सा नंबर आएगा, कौन सा डिजिट आएगा, ये बेसिकली पूछा गया था। इसमें लॉजिक देखिए क्या लगाया गया है। इसमें लॉजिक देखिए, सबसे पहले एक का स्क्वायर करना है, एक आ जाएगा, यानी एक का स्क्वायर करने के बाद हमारे पास एक आ गया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप करना है दो का क्यूब, दो का क्यूब करने के बाद हमारे पास वैल्यू आई कितनी, आठ। इसी तरह नेक्स्ट वाला स्टेप क्या है हमारे पास, दो का स्क्वायर कर देना है आपको। दो का स्क्वायर करोगे तो आपको वैल्यू मिलेगी चार। इसी तरह नेक्स्ट वाले स्टेप में क्या करना है, तीन का क्यूब, और तीन का क्यूब आपके पास सत्ताईस वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह तीन का क्यूब करने के बाद आपको करना है तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर करोगे जब आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी नौ। उसके बाद नेक्स्ट वाला स्टेप आपको पता है क्यूब आएगा फिर स्क्वायर आएगा, क्यूब आया था फिर स्क्वायर आया। इसी तरह यहाँ पे इससे पहले क्या होगा, वन का क्यूब। इसी तरह यहाँ पे हमने फोर का क्यूब कर देना है, चार का क्यूब कर देना है। जब हम इस चार का क्यूब करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी सिक्सटी फोर चौंसठ, यानी इस क्वेश्चन का राइट उत्तर है सी ऑप्शन। चौंसठ जो है सिक्सटी फोर इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट उत्तर है सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fifty ninth number question, David divides 78 by half and adds 11, what number he gets at the end. यानी एक पर्सन है जिसका नाम है डेविड, इसके द्वारा 78 से हाफ को डिवाइड किया जाता है, यानी 78 से इसके द्वारा वन हाफ यानी 0.5 से डिवाइड किया जाता है और ऐड कर दिया जाता है इसके द्वारा 11। इसको डिवाइड करोगे जब आप, इसको जो वैल्यू मिलेगी इसका डबल मिलेगी, यानी इसको डिवाइड करने के बाद आपको जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 156, यानी 156 प्लस 11, यानी हमें जो वैल्यू मिली इसको सॉल्व करने के बाद वो मिल चुकी है एक सौ सताहठ। इसका राइट उत्तर है सी ऑप्शन। एक सौ सताहठ इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट उत्तर था सी ऑप्शन में जो दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 60 नंबर क्वेश्चन। 60 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है in a knockout football competition twenty T twenty three teams participated, यानी एक फुटबॉल कंपटीशन हो रहा है जिसमें 23 टीम्स के द्वारा पार्टिसिपेट किया जाता है। इसमें पूछा गया है लीस्ट नंबर ऑफ मैचेस कितने इनके बीच सभी टीम्स को डिसाइड करने के लिए, विनर डिक्लेयर करने के लिए कितने टीम्स जो हैं, कितने मैचेस जो हैं वो हमें करवाने पड़ेंगे, ये पूछा गया है इस क्वेश्चन में। सबसे पहले तो आप देखिए हमारे पास जो टोटल टीम्स हैं वो है 23। सबसे पहले तो इनके बीच करवाने के लिए हमें जो मैच चाहिए वो चाहिए 11। 11 मैच हम सबसे पहले करवाएंगे। 11 मैच करवाने के बाद जो 12, अ, बचेंगे, यानी 12 जो हैं वो बाकी बच जाएंगे। उसके बाद इनके बीच जो मैचेस होंगे वो होंगे 6 मैच, यानी सबसे पहले 23 मैचेस करवाने के बाद 11 जो मैच होने के बाद जो 12 टीम्स हैं वो बच जाएंगी और इनके बीच जो 6 मैचेस हैं फिर से करवाए जाएंगे। 6 के बीच कितने मैचेस करवाए जाएंगे, वो करवाए जाएंगे 3 मैच। 3 टीम में कितने मैच करवाए जाएंगे, 2 मैच करवाए जाएंगे। 11 प्लस 6 17, 17 प्लस 3 20, 20 प्लस 2, यानी इन टीम में विनर को डिसाइड करने के लिए हमने टोटल जो मैच करवाने पड़ेंगे वो करवाने पड़ेंगे 22। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन 22। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है at half past five in the evening, यानी साढ़े पाँच बजे हमसे पूछा गया है जो स्मॉलर एंगल होगा between hour hand and minute hand, वो बेसिकली हमसे पूछा गया है। सबसे पहले तो आप ये घड़ी बना लीजिए, ये घड़ी है आपके पास, और ये जो है हमारे पास ये है 6 और ये है हमारे पास 5, और ये वाल, ये वाली घंटे वाली सुई है, अ, साढ़े पाँच बजते हैं तो ये वाली होगी हमारे पास मिनट वाली सुई। इनमें जो एंगल बनेगा वो बेसिकली हमसे पूछा गया है। सबसे पहले तो आपको पता है मिनट हैंड जो है, मिनट हैंड, मैं बात कर रहा हूँ मिनट हैंड की, मिनट हैंड जो है वो एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, 6 डिग्री का। तो हमारे पास 5 मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनेगा, 30 डिग्री का। मिनट हैंड कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, 30 डिग्री का। और हमें पता है कि जो मिनट हैंड है, अ, सॉरी, वो हर हैंड है, जो हर हैंड है हमारे पास वो एक मिनट में 0.5 डिग्री का एंगल बनाती है। हमें बनवाना है 30, अ, मिनट के लिए। 30 मिनट का जो एंगल बनेगा वो कितने डिग्री का बनेगा, 15 डिग्री का एंगल बनेगा। यानी 30 में से माइनस कर देंगे 15 डिग्री, यानी हमारे पास जो वैल्यू आएगी इस क्वेश्चन की वो आएगी 15 डिग्री। 15 डिग्री इन दोनों के बीच एंगल बनेगा साढ़े पाँच बजे, क्योंकि ये जो सुई है घंटे वाली सुई ये 5 पे ना होके ये अप्रॉक्सीमेटली यहाँ तक आ जाएगी, क्योंकि इसके द्वारा जो है कुछ दूरी इसके द्वारा भी तय की जाएगी, क्योंकि 0.5 डिग्री का एंगल इसके द्वारा एक मिनट में जो है वो बनाया जाता है। इसका राइट उत्तर है 15 डिग्री सी ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 62 नंबर क्वेश्चन, बासठ नंबर क्वेश्चन, इस ब्लैंक को फिल करना है। उसके बाद पूछा गया है इसमें क्या फिल करें, इसमें एक लॉजिकल लगाने के बाद बिल्कुल सेंसिबल ये जो है नंबर बन जाए, ये डिजिट्स बन जाए। इस क्वेश्चन का जो राइट उत्तर है वो है C option, C C B A. C C B A fill करने के बाद हमें जो वैल्यू मिलेगी वो कौन सी मिलेगी, यहीं पे हम फिल कर लेते हैं। यहाँ पे अगर हम सी यहाँ पे फिल, फिल कर दें, उसके बाद सी यहाँ पे, उसके बाद नेक्स्ट करना है बी और लास्ट में कर देना है ए। हमारे पास जो नंबर बनेगा यानी जो हमारे पास सही लॉजिक बनेगा वो बनेगा B A C, B A C, B A C, B A C, B A C और बी ए सी। यानी ये जो लॉजिक बना है वो बना है बी ए सी का रिपीटेशन, यानी बी ए सी जो है वो बार बार रिपीट होगा इस सीरीज में। इसका जो सही उत्तर है वो है C option, C C B A. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए sixty third number question, angles of a given triangle are in the ratio two ratio three ratio four, यानी एक ट्रायंगल हमें दी गई है, यानी एक मान लो ये ट्रायंगल है हमारे पास और इन सभी का जो एंगल का सम होता है वो कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का। 180 डिग्री का इनका सभी का सम होता है। और हमसे पूछा गया है जो ये ट्रायंगल जो है वो किस प्रकार की है, अगर इनमें जो रेशो है वो है दो रेशो तीन रेशो चार का हमसे पूछा गया है। इसमें सबसे पहले तो आप ये मान लीजिए ये है दो एक्स, ये है तीन एक्स और ये मान लीजिए आप चार एक्स। इन सभी को ऐड करना है, तीन चार सात, सात प्लस नौ, नौ एक्स, यानी नौ एक्स की जो वैल्यू दी गई है वो दी गई है 180 डिग्री। 180 डिग्री एक्स की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास 20 डिग्री, यानी हमें जो वैल्यू मिली एंगल्स की वो मिली 40 डिग्री। उसके बाद नेक्स्ट 60 डिग्री, नेक्स्ट जो मिली वो मिली हमारे पास 80 डिग्री, 80 डिग्री। इन सभी को ऐड करके देख लेना आप, आपको मिलेगा 180 डिग्री। यानी इसमें सभी जो एंगल्स हैं वो 90 डिग्री से कम हैं। 90 डिग्री से कम है तो हमें जो, अ, जो एंगल बनेगा वो कौन सा बनेगा, वो सभी जो एंगल हैं वो किस प्रकार के हैं, वो हैं एक्यूट एंगल। यानी 90 से कम होने वाले एंगल को हम क्या बोलते हैं, एक्यूट एंगल। इसका जो राइट उत्तर था वो था डी ऑप्शन, एक्यूट एंगल, क्योंकि अगर ये 90 हो जाता तो हमारे पास राइट एंगल ट्रायंगल बन जाती, बट 90 से कम है सभी एंगल्स, इसलिए इसका राइट उत्तर है A option, D option sorry, acute angles. 90 से कम होने की वजह से इसका राइट उत्तर है D option, acute angles. Next question देखिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन। चौंसठ नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है the houses of A and B face each other, यानी दो हाउसेज हैं और एक रोड है नॉर्थ साउथ वाला, यानी ये मान लो एक हमारे पास रोड बन चुका है और एक का जो घर है वो इस प्रकार है, एक का घर इस प्रकार है। हमें उसके बाद बताया गया है A's being on the western side. अगर हम बात करें यहाँ पे बना, बना लेते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, हमें बताया गया है जो ए का जो घर है वो किस प्रकार है, वो है वेस्टर्न साइड। मान लो ये इसका घर है, ये जो बी का घर है यहाँ पे हमने इसको बना लिया है। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है A's A's being on the western side, ये है ए का घर। उसके बाद A comes out of his house and turns left, यानी इसका जो इस तरफ फेस है, इस तरफ इसका फेस जो है इस तरफ है। अब बताया गया है इसके द्वारा टर्न लिया जाता है लेफ्ट और पाँच जो किलोमीटर है इसके द्वारा सफ़र तय किया जाता है, यानी इसका लेफ्ट ऊपर की तरफ होगा, यानी ये मान लो इसका पाँच किलोमीटर सफ़र इसके द्वारा तय किया गया। उसके बाद राइट टर्न लिया जाता है पाँच किलोमीटर इसके द्वारा फ्रंट में जाया जाता है, यानी पाँच किलोमीटर राइट लेगा, इस तरफ जाएगा, ठीक है, ये हो गया पाँच किलोमीटर अगेन। उसके बाद ये किसके घर के सामने पहुंच चुका है, ये पहुंच चुका है, मान लो यहाँ पे हो गया डी पर्सन, डी पर्सन का घर है यहाँ पे, और इसके सामने बिल्कुल जो है ए पहुंच चुका है यहाँ पे डी के घर के सामने। उसके बाद B does exactly the same reaches the front of C's, यानी जो बी है वो यहाँ से स्टार्ट होगा क्योंकि दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। अगर बी यहाँ से स्टार्ट होता है तो हमें बताया गया है जो कंडीशन ए के द्वारा फॉलो की गई उसी सेम कंडीशंस को इसके द्वारा बी के द्वारा भी फॉलो किया गया। इसका राइट ऊपर की तरफ, लेफ्ट ऊपर की तरफ चला गया, बट इसका जो लेफ्ट होगा वो नीचे की तरफ चला जाएगा, यानी इसका लेफ्ट यहाँ पे पहुंचेगा पाँच किलोमीटर का। उसके बाद नेक्स्ट इसके द्वारा टर्न लिया जाता है राइट की तरफ, इसका राइट इस तरफ होगा, यानी ये पहुंच चुका है यहाँ पे, ये हो गया पाँच किलोमीटर इसका सफ़र। उसके बाद ये पहुंच चुका है, कहाँ पे पहुंच चुका है, ये पहुंच चुका है सी के घर के सामने, यानी मान लो सी का घर ये वाला है, इसके घर के सामने ये बिल्कुल पहुंच चुका है जो भी है। उसके बाद देखिए पूछा क्या गया है, which one of the following statements is correct, यानी चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट हमें बिल्कुल सही दी गई है। इसका जो राइट उत्तर है वो है C option. Houses of C and D are less than twenty kilometre apart, यानी सी और डी के हाउस में जो, जो डिस्टेंस है वो है बीस किलोमीटर से कम। यहाँ पे देखिए ये भी पाँच किलोमीटर हो गया, ये भी पाँच है और ये भी पाँच है। अगर हम इस प्रकार का एक ट्रायंगल बना लें, राइट एंगल ट्रायंगल, तो हमारे पास ये कि, कितने से कम आएगी, बीस किलोमीटर से कम आएगी, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल का फॉर्मूला लगाओगे तो आपको जो मिलेगी वैल्यू वो मिलेगी आपको कितनी मिलेगी, वो मिलेगी बीस से कम। इसका जो राइट उत्तर है वो है सी ऑप्शन। हाउस जो है सी और डी का वो है बीस किलोमीटर से कम। इसका जो राइट उत्तर है हमारे पास सी ऑप्शन। कैसे आएगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये हो गया हमारे पास हाइपोटेनस और ये हो गया हमारे पास बेस और ये वाला हो गया परपेंडिकुलर। आपको पता है हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular square plus base square. Perpendicular कितना है पंद्रह, पंद्रह पंद्रह मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस प्लस पाँच का स्क्वायर पच्चीस, यानी आपको वैल्यू मिलेगी हाइपोटेनस स्क्वायर की दो सौ पचास। दो सौ पचास अगर हम बीस का स्क्वायर निकालें तो हमारे पास चार सौ निकलेगा, बट इनके पास निकला है दो सौ पचास, इसलिए जो इनमें डिस्टेंस निकला वो मिला हमें बीस किलोमीटर से कम। इसका जो राइट उत्तर है वो है सी ऑप्शन। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हुआ होगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स का ये डाउट था, काफ़ी स्टूडेंट्स के द्वारा इस क्वेश्चन को सेंड भी किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट सीरीज से क्वेश्चन पूछे गए थे। एक सीरीज का क्वेश्चन इसमें गलत भी दिया गया था, इसमें कोई भी लॉजिक जो है वो नहीं लगा है और अगर आपके पास इसका कोई लॉजिक लगता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं। सबसे पहला है पैंसठ नंबर क्वेश्चन। सबसे पहले पैंसठ नंबर क्वेश्चन में एक हमें न, जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट सीरीज़ है वो दी गई है। हमें पूछा गया है इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पे क्या आएगा। सबसे पहले तो मैं आपका इसको आंसर बता दूं, इसका जो राइट उत्तर है हमारे पास पैंसठ नंबर क्वेश्चन का वो है बी ऑप्शन, यानी एफ आई एस जो है इसका बिल्कुल राइट उत्तर है। वो कैसे है वो भी आप देख लीजिए। यहाँ पे देखिए बी सी छोड़ा डी आ गया और ई के बाद एफ छोड़ा जी आ गया, एच के बाद आई छोड़ा जी जे आ गया। इसी तरह डी ई छोड़ा एफ आ गया, जी एच छोड़ा आई आ गया, उसके बाद जो हमारे पास जे के छोड़ा एल आ गया, यानी हमारे पास इसका राइट उत्तर होगा D option F I L. यहाँ पे इसका बी ऑप्शन जो है वो सही नहीं होगा क्योंकि एच आई जे, जे से बाद जे के बाद के छोड़ा हमारे पास एल एल आ जाएगा, यानी इसका राइट उत्तर होगा F I L. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। इसका राइट उत्तर बी ऑप्शन नहीं है, इसका राइट उत्तर है D option F I L. उसके बाद नेक्स्ट देखिए हमारे पास दिया गया है छियासठ नंबर क्वेश्चन में एक अल्फ़ाबेटिकल सीरीज दी गई है। पूछा गया है इसमें जो हमारे पास जो नंबर आएगा वो कौन सा आएगा, ये हमसे बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। सबसे पहले देखिए H V G T F R E P, हमें पूछा गया है इसके बाद कौन सा हमारे पास जो अल्फ़ाबेटिकल नंबर है वो आएगा। सबसे पहले तो देखिए आप यहाँ पे हमारे पास एच गिवन है, यहाँ पे जी और यहाँ पे एक एक छोड़ के देखना है आपको एफ, यहाँ पे ई। इससे पहले कौन सा आएगा, इससे पहले आएगा डी, यानी पहला जो डिजिट होगा वो होगा D, D E F G H. यहाँ पे इस तरह जो सीरीज़ है वो बन रही है, यानी इसका जो राइट उत्तर है वो है बी ऑप्शन डी एन। इसी तरह इसमें भी करना है आपको, पी क्यू छोड़ के आर आ गया, एस छोड़ के टी आ गया और यू छोड़ के वी आ गया। इसी तरह एन एन आ गया, उसके बाद ओ छोड़ के पी आ गया। इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन डी एन। ये ये जो क्वेश्चन है इसमें आप सभी ने कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है इसका किस प्रकार लॉजिक लगा है, क्योंकि इस क्वेश्चन को जो है उनके द्वारा कैंसिल कर दिया गया था उस एग्जाम में, क्योंकि इसमें कोई भी लॉजिक जो है एग्जैक्ट लॉजिक इसमें नहीं लगा है। इसका आंसर अगर आपको मालूम है और आपको लॉजिक भी मालूम है, आंसर का पता नहीं, आपको लॉजिक अगर मालूम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं, मेंशन जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी एट्थ नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है किसी सेंस में हम टूर को इस प्रकार लिखते हैं, क्लियर को इस प्रकार लिखते हैं, स्पेयर को इस प्रकार लिखते हैं। हमें पूछा गया है केयर का जो कोड है वो क्या होगा, यानी केयर का कोड हमें बेसिकली यहाँ से बेसिकली पूछा गया है। सबसे पहले तो देखिए आप सी का कोड क्या है हमारे पास पाँच है, और ए का कोड क्या है हमारे पास, ए का कोड है हमारे पास आठ, Five eight, five eight एक ही ऑप्शन में है, वो है डी ऑप्शन। 5847, आगे भी देख लेते हैं हम। और आर का कोड जो है वो है हमारे पास 4। नेक्स्ट है ई, ई का जो कोड है वो है हमारे पास 7, यानी इसका सही उत्तर है 5847। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्सटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, कैलेंडर को किसी कोड में हम इस प्रकार लिखते हैं और सर्कुलर को हम सेम रूल के साथ अप्लाई करें तो हम किस प्रकार लिखेंगे, ये बेसिकली क्वेश्चन में पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए सिक्सटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में कैलेंडर को कैसे लिखते हैं हम, सी को एज इट इज़ रखा, सी को एज इट इज़ रखेंगे, यानी पहले इस केस में भी हम सी को एज इट इज़ रखेंगे, यानी जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा वो नहीं हो सकता। उसके बाद ए एल है, हमने इसको उल्टा कर दिया, रिवर्स कर दिया, ए एल को क्या कर दिया, एल ए कर दिया, यानी आर आई कर देंगे। आर आई ए की ऑप्शन में दिया गया है वो दिया गया है बी ऑप्शन में, C R I U L U C A L R, इसका राइट उत्तर है ये वाला। और आगे भी इसी प्रकार इनके द्वारा जो है वो किया गया है, यानी रिवर्स करते चलते हैं अगले वाले केस में भी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएगा you see, you सी, और इसी प्रकार के सारी जो सीरीज है वो बनी हुई है। इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 70 नंबर क्वेश्चन, 70 नंबर क्वेश्चन में दिया गया है हमें, इसमें दिया गया है आइदर ही इज हैप्पी और ही इज पुअर, यानी या तो वह खुश है या वह गरीब है। ही इज़ हैप्पी, उसके बाद ही इज़ हैप्पी वह खुश है, उसके बाद इन्फ्रेंस दिया गया है ही इज़ पुअर, अनुमान यह वह गरीब है, ये हमें स्टेटमेंट में दिया गया है। यहाँ पे दिया गया है या तो वह खुश है या फिर वह गरीब है, यानी या तो वो खुश है या फिर वो गरीब है। सेकंड ही लॉजिक में हमें दिया गया ही इज़ हैप्पी, वह खुश है। अगर वो खुश है तो वह खुश, अ, खुश कैसे होगा, अगर वह खुश है तो गरीब नहीं होगा। इस प्रकार के ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं। और उसके बाद इन्फ्रेंस में दिया गया है ही इज़ पुअर, ये दोनों स्टेटमेंट हैं और इसका इन्फ्रेंस इनके द्वारा जो है अनुमान वो लगाया गया है वह गरीब है, यानी वो पर्सन जो है जिसके बाद जिसके बारे में ये बात की जा रही है वो क्या है, गरीब, यानी इसका जो राइट उत्तर होगा वो होगा B option, the inference is definitely false. इसका राइट उत्तर है हमारे पास बी ऑप्शन, क्योंकि यहाँ पे आइदर ही इज़ हैप्पी यहाँ पे बात की गई है खुश है, यानी हमें यहाँ पे क्लियर बता दिया कि वह खुश है। अगर वह खुश है तो वो अमीर होगा, यहाँ पे बता दिया कि ये एक पुअर है। अगर ये यहाँ पे बोल देते ही is rich, he is rich, उसको हम मान सकते थे कि ट्रू हो सकता है, बट इनके द्वारा जो स्टेटमेंट है, इन्फ्रेंस जो है, अनुमान, वो बिल्कुल अगल, गलत लगाया गया है, अगेंस्ट लगाया गया है। इसका जो राइट उत्तर है वो है the inference is definitely false, B option is the correct answer. Next question देखिए 71 number question, those who are honest are good teachers, जो ईमानदार होते हैं वो अच्छे शिक्षक होते हैं। Hard working pupils are honest, यानी हार्ड वर्किंग पीपल जो हैं वो क्या हैं, होनेस्ट। सबसे पहले आप बना लीजिए हार्ड वर्किंग, उसके बाद Hard working peoples are honest, इसके ऊपर बना लेना है आपको वेन डायग्राम ऑनेस्ट। उसके बाद नेक्स्ट बना लेना है those who are honest are good teachers, यानी जो ऑनेस्ट होते हैं वो क्या होते हैं, गुड टीचर, यानी इस पे बड़ी डायग्राम बन जाएगी गुड टीचर वाली, गुड टीचर वाली जो है वो बड़ी डायग्राम यहाँ पे बन जाएगी। उसके बाद इन्फ्रेंस क्या निकाला है हमने, यानी अनुमान क्या लगाया गया गया है, इसमें लगाया गया अनुमान जो hard work is a necessary quality of a good teacher, यानी मेहनत एक अच्छे शिक्षक का आवश्यक गुण है, यानी जो मेहनत है वो एक अच्छे शिक्षक का आवश्यक गुण है। इसका जो राइट उत्तर है वो है C option, the inference is a probably false और ट्रू, यानी जो मेहनत, जो अनुमान लगाया गया है मेहनत एक अच्छे शिक्षक का आवश्यक गुण है, ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, यानी दोनों चीज़ें हो सकती हैं, ये इन्फ्रेंस सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। इसका राइट आंसर बनेगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बहत्तर number question, based on the following statements which is the correct conclusion drawn, यानी यहाँ पे हमें स्टेटमेंट्स दी गई हैं, इसके रिलेटेड पूछा गया है कौन सा कंक्लूजन हमें बिल्कुल सही दिया गया है। Only gentleman can become members of the club, यानी जो जेंटलमैन होते हैं वो ही मेंबर बन सकते हैं क्लब का। Many of the members of the club are officers, यानी उनमें से कुछ जो मेंबर हैं क्लब के वो क्या हैं, officers. Some of the officers have been invited for dinner, यानी उनमें से भी कुछ ऑफिसर्स हैं जिनको इनवाइट किया जाता है डिनर पे। उसके बाद नेक्स्ट हमें जो है वो पूछा गया है कौन सा कंक्लूजन इसके रिलेटेड हमें बिल्कुल सही दिया गया है। इसका जो राइट उत्तर है हमारे पास बहत्तर नंबर क्वेश्चन का वो है D option, only gentleman have been invited for dinner, यानी जो जेंटलमैन हैं उनको ही इस डिनर के लिए इन्वाइट किया गया है, क्योंकि कुछ जो हैं वो हैं ऑफिसर्स और ऑफिसर्स में से भी कुछ पर्सन है जिनको इनवाइट किया गया है डिनर के लिए, यानी वही जेंटलमैन हैं जिनको जो है इनवाइट किया गया है डिनर के लिए। इसका बिल्कुल राइट उत्तर होगा डी ऑप्शन, केवल सज्जन पुरुषों को रात्रि भोजन का आमंत्रित किया गया है। इसका राइट उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तिहत्तर number question, in a family there are husband wife two sons and two daughters. सबसे पहले आपको यहाँ पे लिख लेना है हस्बैंड वाइफ और उसके बाद टू सन्स, टू सन्स और टू डॉटर्स, ये एक फैमिली में इंक्लूड किए गए हैं। उसके बाद all the ladies were invited to a dinner, यानी जो भी लेडीज़ थी इस घर में वो डिनर के लिए इनवाइट इनको किया जा चुका है, यानी दो की दो डॉटर को और ये वुमेन को भी, यानी वाइफ को भी इसको इनवाइट कर लिया गया है। किसके लिए? डिनर पार्टी के लिए, डिनर के लिए इनवाइट कर लिया गया है। यहाँ पे डी से डिनोट कर देंगे। उसके बाद both sons went out to play, यानी ये दोनों जो है वो अवेलेबल नहीं होंगे क्योंकि ये दोनों जो हैं वो खेलने के लिए चले गए, यानी ये भी अवेलेबल नहीं होंगे। उसके बाद husband did not return from office, husband जो है वो ऑफिस से वापस नहीं आया, ये ऑफिस में ही काम कर रहा है अपना। उसके बाद पूछा गया है हु वाज एट होम, घर में कौन होगा। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है इस क्वेश्चन का वो है डी ऑप्शन, यानी घर में कोई भी जो है पर्सन बचा नहीं है क्योंकि सारे के सारे पर्सन जो हैं वो अपने अपने काम में चले गए हैं, डिनर पार्टी में, प्ले खेलने के लिए और ऑफिस के लिए। इसका जो राइट उत्तर है वो है D option, nobody was at home, D option. Next question देखिए चौहत्तर number question, if A is the son of Q, यानी ए जो है वो सन है क्यू का, यहाँ पे बना लेना है Q, A is the son of Q, Q and Y sister, यानी ये भी सिस्टर और ये भी सिस्टर। उसके बाद Z is the mother of Y, Z is the mother of Y, P is the son of Z, P जो है सन है किसका, जेड का, यानी इसका ब्रदर होगा जो पी है, यहाँ पे आ गया ब्रदर, ये दोनों है सिस्टर्स, ये है ब्रदर, ये जो पी है ये क्या है, ब्रदर है। उसके बाद नेक्स्ट क्या पूछा गया है, which of the following, then which of the following statements is correct, पूछा गया है कौन सी स्टेटमेंट सही दी गई है। इसका जो राइट उत्तर है वो है ए ऑप्शन। पी जो है मैटरनल अंकल है किसका, ए का, इसका राइट उत्तर है A option. P is the maternal uncle यानी पी ए का मामा है, A option is the correct answer. Next question देखिए पचहत्तर number question, there are five books, यानी पाँच बुक्स हमें दी गई हैं ए से लेकर ई तक का, एक टेबल पे इनको रखा गया है, पूछा गया है जो बुक सरफेस को टच करेगी टेबल के, वो पूछा गया है कौन सी बुक होगी। सबसे पहले if A is placed below E, यानी ए जो है वो प्लेस की गई है, ए जो है प्लेस की गई है बिलो ई, यानी मान लो यहाँ पे ई है और इसके नीचे कौन प्लेस किया गया है, कौन सी book, A book. C is placed above D, C is placed above D, above D. उसके बाद B is placed below A, B is placed below A, उसके बाद, अ, below A and D is placed above E, D यहाँ पे और सी आ जाएगा ऊपर। पूछा गया है कौन सी बुक जो है टेबल के सरफेस को टच करेगी, वो है बी बुक, क्योंकि ये जो है हमारे पास वो है टेबल और इसको जो, इसके जो सरफेस को टच करेगी बुक वो है बी ऑप्शन। बी बुक जो है वो इस टेबल के सरफेस को टच करेगी। इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट देखते हैं पच्चीस क्वेश्चन जो Reasonin के इस एग्जाम में पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन पूछा गया था छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया था टू डी कैंप का अर्थ क्या होगा। टू डी कैंप का जो अर्थ होगा D option, to leave suddenly, यानी सडनली अचानक से किसी प्लेस से लीव कर जाना, चले जाना, उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं, फ्रेज यूज करते हैं एक जिसका नाम है टू डी कैंप। इसका जो राइट उत्तर है वो है D option, to leave suddenly. Next question पूछा गया था which pair is wrongly matched, यानी कौन सा पेयर है जो कि रॉन्गली मैच हमें दिया गया है। इसका जो राइट उत्तर है वो है A option, discrete separate. Discrete separate ये दोनों एक दूसरे के रॉन्गली मैच हैं, क्योंकि डिस्क्रीट का जो स्पेलिंग होते हैं वो होते हैं डिस्क्रीट, यहाँ पे आएगा ए, इसलिए यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर बनेगा वो बनेगा ए ऑप्शन, डिस्क्रीट और सेपरेट। नेक्स्ट पूछा गया था identify the correct pair, correct pair choose करना था, इनमें से ऑप्शन कोई नहीं मिलेगा क्योंकि इनके द्वारा इनकरेक्ट ही क्वेश्चन दिया गया है। इसको क्वेश्चन को कैंसिल कर दिया गया था, अ, Intelligence Bureau के द्वारा, क्योंकि ये क्वेश्चन जो था वो इनकम्प्लीट था। इसका जो राइट आंसर था वो कोई माना नहीं गया था क्योंकि इस क्वेश्चन को पेंडिंग डाल दिया गया था। जो था एग्जाम उसमें कैंसिल कर दिया गया था। उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन नंबर, उसमें पूछा गया था अ डेविल्स एडवोकेट वुड बी, यानी डेविल जो होता है, शैतान जो होता है, उसका जो एडवोकेट होता है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कौन सी टर्म यूज़ करते हैं। इसका जो राइट उत्तर है वो है B option a counter argument presenter. इसका राइट उत्तर है B option a counter argument presenter. Next question पूछा गया था 80 number question, Satish heard it from the horse's mouth means, Satish heard it from the horse's mouth, इसका मतलब बेसिकली यहाँ पे पूछा गया है। इसका जो राइट उत्तर है वो है A option from an authoritative source. इसका जो राइट उत्तर है वो है A option from an authoritative source. Next question देखिए इक्यासी नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, यहाँ पे सुनीता के पहले जो ब्लैंक हमें दी गई है इसमें कौन सा जो है हमारा ऑप्शन आएगा। Satish is seated dash Sunita. आपको पता है सुनीत, सतीश जो है सीट बैठा है सुनीता के पीछे, यानी यहाँ पे जो वर्ड यूज होगा वो होगा बिसाइड, यानी Satish is seated beside Sunita. इसका राइट आंसर है बी ऑप्शन बिसाइड। उसके बाद इनकरेक्ट पेयर पूछा गया फिर से, इसका जो राइट उत्तर है वो है हमारे पास डी ऑप्शन सीवर डिटाच, डिटाच। इसका राइट आंसर है सीवर और डिटाच एक दूसरे के इनकरेक्ट पेयर दिए गए हैं। इसका जो राइट उत्तर है वो है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पे जो लेटली जो वर्ड है ये पूछा गया था क्या रिप्रेजेंट करता है। ये जो रिप्रेजेंट करता है, जो एल वाई वाले होते हैं मेनली, वो ज़्यादातर क्या होते हैं, एडवर्ब होते हैं। इसका राइट उत्तर है ए ऑप्शन, एडवर्ब होते हैं। जो एल वाई वाले जो वर्ड होते हैं उनके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं, दैट इज एडवर्ब। इसका राइट उत्तर है A option adverb. Next question पूछा गया था which sentence of the following is correct, यानी कौन सा सेंटेंस है जो कि हमें करेक्ट दिया गया है। ये है C option computer saves time, computer saves save time, computers save time. अगर यहाँ पे ये दे देते कंप्यूटर सेव्स टाइम, ये फिर भी सही होना था, क्योंकि यहाँ पे एक कंप्यूटर की बात की गई है इसलिए हमने एस जो है वो यूज़ कर ली, ठीक है, सिंगुलर यूज़ कर लिया, इसीलिए यहाँ पे प्लूरल यूज़ किया गया है तो हमने सेव यूज़ कर लिया, जो कि बिल्कुल एग्जैक्ट और सही दिया गया है। इसका राइट उत्तर है C option computers save time. Next question पूछा गया पचासी number question, identify the incorrect sentence. Incorrect sentence basically यहाँ पे हमसे पूछा गया है। इसका जो राइट उत्तर है वो है B option none of the time was wasted. None of the time was wasted जो है यहाँ पे जो सेंटेंस है वो गलत यूज किया गया। इसका जो राइट उत्तर है वो है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 86 number question, among the two statements, यानी दो स्टेटमेंट्स हमें दी गई हैं, पूछी गई है कौन सी स्टेटमेंट इसमें सही दी गई है। इसका जो राइट उत्तर है वो है first is correct and second is incorrect. E either सतीश और Sejal takes out the garbage, ये बिल्कुल सही है। Each of these prescriptions have side effects, यहाँ पे हैव की जगह हैज़ आएगा क्योंकि ईच ऑफ these की बात की गई है, इसलिए राइट उत्तर होगा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। पहला स्टेटमेंट सही है, सेकंड गलत है। नेक्स्ट देखिए eighty seventh number question, choose the sentence that has incorrect form of words, यानी कौन सा जो सेंटेंस है जिसमें incorrect form of words use किए गए हैं। इसका जो राइट उत्तर है वो है A option. When will you bring yours, yours pictures to work, यहाँ पे यूर्स की जगह यूर्स आएगा, यूअर आएगा, यानी when will you bring your pictures to work, ये बिल्कुल सही फॉर्मेशन होगी। यहाँ पे यू आर की जगह, यहाँ पे इसका मतलब पता क्या है, इसका मतलब है यू आर, यू आर इसका मतलब है, बट यहाँ पे यूज होगा यूअर, ओनली यूअर यहाँ पे यूज किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए एटी एट्थ नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे पूछा गया है इस ब्लैंक में कौन सा जो है हमारे पास वर्ड आएगा। इसका जो राइट उत्तर है वो है डी ऑप्शन, will हेयर, यानी ये सेंटेंस ऐसे कंप्लीट होगा, I will hear, I will hear her speak on Friday night about the advantage of organic gardening. इसका राइट उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था choose an incorrect incomplete sentence, यानी इनकम्प्लीट सेंटेंस हमने चूज करना है। इसका जो राइट उत्तर है वो है A option, the children in the park including all those on the swings, इसका राइट उत्तर है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अ, अ, नब्बे number question, ninetieth number question, इसमें पूछा गया है what is not correct if nest is to bird, यानी what is not correct if, क्या करेक्ट नहीं होगा जब नेस्ट इज टू बर्ड, इसके रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। इसका जो राइट उत्तर है वो है D option, wine is to bees, इसका राइट उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ऑपोजिट वर्ड पूछा गया है किसका, लेसिवियस का। लेसिवियस का जो ऑपोजिट वर्ड हमें इस क्वेश्चन में दिया गया है वो दिया गया है चेस्ट, यानी B option is the correct answer. Chaste जो है ये बिल्कुल ऑपोजिट वर्ड है किसका, लेसिवियस का, इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अ, रेपरक्यूशन का मतलब हमसे बेसिकली पूछा गया है। इसका जो मतलब है वो है रिएक्शन, किसी को रिएक्ट करना, ये होता है अर्थ, अ, रेपरक्यूशन का। इसका राइट उत्तर है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ninety third number question, dash to go out to an Italian restaurant tonight, यहाँ पे पूछा गया है कौन सा वर्ड आएगा। इसका जो राइट उत्तर है वो है D option, would you like to go out an Italian restaurant tonight, इसका राइट उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ninety fourth number question, excuse me dash time please, यानी एक्सक्यूज मी के बाद हमें पता है कौन सा हम वर्ड यूज़ करते हैं। एक्सक्यूज मी के बाद हम हमेशा यूज़ करते हैं C option, have, have you got the time please, इसका राइट उत्तर होगा सी ऑप्शन। ये सेंटेंस ऐसे कंप्लीट होगा, excuse me have you got the time please, ये इसका राइट उत्तर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था he likes reading, he was a dash reader, यानी उसको रीड करना लाइक कर, अ, पसंद करती है और पसंद करता है, he was a dash reader, वो किस प्रकार का जो रीडर है ये पूछा गया है। इसमें जो बेस्ट जो वर्ड यूज होगा वो होगा वोरेशियस, इसका राइट उत्तर है वोरेशियस, सी ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 96 नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है I remember my sister taking me to the museum, choose the best fit among the alternatives. I remember my sister taking me to the museum, यहाँ पे पूछा गया है कौन सा हमें जो इसका सेंटेंस बिल्कुल फॉर्मेशन सही मिलेगा। इसका जो राइट आंसर है वो है B option, I remember being taken to the museum by my sister, इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था to make a clean breast of means, to make a clean breast of means का अर्थ यहाँ पे पूछा गया था। इसका जो राइट उत्तर है वो है टू कन्फेस एवरीथिंग, इसका राइट उत्तर है C option, to confess everything. उसके बाद टू बी अबव बोर्ड, ये अगेन एक इडियम का क्वेश्चन पूछा गया, इसका अर्थ होता है टू बी ऑनेस्ट, इसका राइट उत्तर है B option, to be honest, इसका बिल्कुल राइट उत्तर था टू बी अबव बोर्ड का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था that which can not be corrected means, यानी जिसको हम करेक्ट नहीं कर सकते उसके लिए वर्ड कौन सा यूज करते हैं, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं इनकॉरिजेबल, इसका राइट उत्तर है D option incorrigible. Next question देखिए हंड्रेड नंबर क्वेश्चन, सौ नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया state in which, uh, which the few govern the many is called, यानी जिसमें बहुत थोड़े जो हैं, uh, सरकार चलाने वाले होते हैं, स्टेट को चलाने वाले होते हैं, उसके लिए हम कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं, वो है ओलिगैर्ची। इसका राइट उत्तर होगा हमारे पास बी ऑप्शन। ओलिगैर्ची जो है वो हम वर्ड यूज़ करते हैं जिस स्टेट में सबसे जो कम, अ, लोग होते हैं, जिस जो सरकार को चलाते हैं, राजे महाराजे वाली बात, इसका राइट उत्तर है बी ऑप्शन ओलिगैर्ची। सो ये थे सौ के सौ क्वेश्चंस जो इस एग्जाम में पूछे गए थे। चार सब्जेक्ट आए थे टोटल, चारों के चारों सब्जेक्ट हमने इस वीडियो में डिटेल में कवर किए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Wifi Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की जो डिटेल में इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ होती हैं उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अदरवाइज आप Wifi Education के नाम पर सर्च करके भी टेलीग्राम ग्रुप को, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर आप सभी को पीडीएफ्स सारी जो हैं वो वहाँ पे अवेलेबल करवाई जाती हैं। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर जरूर करें। अगर आप Wifi Education को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Wifi Education के चैनल पे एक ज्वाइन बटन जो है वो इंस्टॉल किया गया है। अगर कोई भी स्टूडेंट इसमें सपोर्ट करना चाहता है और आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो उस मेंबरशिप को ज्वाइन करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल पर जो है ज्वाइन बटन इंस्टॉल कर दिया गया है Wifi Education के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education. अगर आपको इन हंड्रेड क्वेश्चन से यानी इन सौ क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए, आपका हंड्रेड परसेंट डाउट क्लियर किया जाएगा और आपको जो भी डाउट होगा वो सारा का सारा आपको क्लैरिफाई कर दिया जाएगा। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके बाद करंट अफेयर्स के सेक्शन में आपको करवाऊंगा जिसमें सारे के जो करंट अफेयर्स होंगे वो Intelligence Bureau के एग्जाम ओरिएंटेड होंगे, उनको भी आप जरूर देखते रहें क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चंस इसमें जीके के जो हैं वो करंट अफेयर्स से पूछे गए थे। So thank you so much.